Yes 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 guys, very very good morning. कैसे हैं सभी लोग एंड क्या आप सबको मेरी आवाज़ आ रही है? जल्दी से एक बार ऑडियो वीडियो चेक दे दीजिए। A very very good morning. चलो जल्दी से आ जाएंगे, जल्दी से। Okay sir, welcome you all, I welcome you all to Unacademy CA Foundation YouTube channel. दोस्तों हमारे अभी इस यूट्यूब चैनल पे चल रहे हैं CA foundation June 2023 के प्री एग्जाम मैराथन्स, राइट। ये कल से स्टार्ट हुए थे हमारे इस चैनल पे एंड ये हमारा टाइम टेबल है। इसमें सुबह साढ़े आठ बजे से जो है हमारे मैथमेटिक्स के है ना किंग प्रणव सर जो है स्टार्ट करते हैं साढ़े आठ से साढ़े दस। Then second session जो है मेरा होता है economics बीसीके का। सो, आज हम क्या करेंगे, आज जो है हम हमारे economics चैप्टर नंबर फोर जो हम पढ़ रहे थे, economics चैप्टर फोर, इसके यूनिट थ्री को पूरा का पूरा रिवाइज करने वाले हैं आज इस एक वीडियो में। हल्की सी स्पीड ज़्यादा रहेगी क्योंकि हमें इसके सारे पॉइंट्स कवर करने हैं एंड बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आपका रिवीजन होगा जैसे कि आपने कल भी देखा होगा, ठीक है। जो लोग मुझे नहीं जानते उनको बता दूं कि I am Mohnish Vora, I am a chartered accountant and मैं CA foundation लेवल पे economics बीसीके पढ़ाता हूँ, राइट। एंड ये मेरे मैराथन का शेड्यूल है। कल फोर्टीन जून है दोस्तों, कल कल है फोर्टीन जून एंड कल जो है हम बीसीके चैप्टर नंबर वन, कल हम बीसीके चैप्टर नंबर वन जो है इसका रिवीजन करने वाले, इसका मैराथन करने वाले हैं। इसके नोट्स भी मैंने मेरे इस वर्चुअल लाइब्रेरी में डलवा दिए हैं। तो आपको क्या करना है, आपको बस हमारे वर्चुअल लाइब्रेरी पे जाना है। मैंने लिंक पिन कर दी है, मैंने लिंक पिन कर दी है हमारे इस आ, क्या बताइए आज के इस क्लास में। आपको क्या करना है, बस सिर्फ टाइप करना है B I T dot L Y slash slash M V sir Unacademy. आपको नॉर्मली ब्राउज़र पे टाइप करना है, ठीक है। और इसमें गो करेंगे तो हम आपके सामने ऐसा वर्चुअल लाइब्रेरी ओपन होगा। इसमें मोबाइल फ़ोन में ना छोटा स्क्रीन होता है तो उसमें सिर्फ ये दिखता है पहले, तो आपको थोड़ा सा ऐसा इधर जाना पड़ेगा। यहाँ पे देखो आपको दिख रहा है marathon notes of some chapters, आपको बस यहाँ पे क्लिक करना है तो हमारा जो ड्राइव लिंक है वो ओपन हो जाएगा मैराथन नोट्स का। मैंने अभी यहाँ पे इसमें देखो बीसी के चैप्टर वन की भी डलवा दी है। कल क्लास के पहले प्रिंट आउट निकाल के रेडी रहना, ठीक है। हमारे बीसी के चैप्टर वन के लिए भी कल प्रिंट आउट निकाल के आपको रेडी रहना है। I hope कि आज भी आप लोग प्रिंट आउट निकाल के रेडी होंगे हमारे क्या बताइए आज के सेशन के लिए। चलिए सो, और जल्दी से लास्ट चीज़ बता दूं कि अभी जो है बेटा अनअकैडमी में चल रहा है ट्वेंटी फाइव परसेंट का ऑफ, आज से ही ये ऑफर स्टार्ट हुआ है। आपके जूनियर्स को बता देना कि मंजिल बैच ज्वाइन कर सकते हैं दिसंबर ट्वेंटी थ्री एग्जाम के लिए, ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ मिलेगा अगर आप M V sir code use करते हैं सब्सक्रिप्शन लेने के लिए। सो अनअकैडमी के हर एक सब्सक्रिप्शन अभी कुछ दिनों के लिए ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ चल रहा है, यूज कोड एम वी सर। चलिए अब आइए जल्दी से बात करेंगे हम चैप्टर नंबर फोर यूनिट थ्री। बाकी की सारी बातें हमने पहले कर ली है ऑलरेडी, राइट, पिछले यूनिट्स की। चलो अब बात करते हैं यूनिट थ्री में आता है price output determination under different market forms. तो सबसे पहली बात इसमें आपको पढ़ाया जाता है कि मार्केट स्ट्रक्चर क्या होता है। बोलते हैं कि किसी भी मार्केट में जिस तरह से बायर्स एंड सेलर्स एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं एंड मार्केट में equilibrium price and quantity determine होती है, इसको ही बोलते हैं मार्केट स्ट्रक्चर। बोलते हैं मार्केट स्ट्रक्चर भी डिपेंडेंट होता है कि एक पर्टिकुलर सेलर के पास, एक पर्टिकुलर फर्म के पास कितना पावर है प्राइस को फिक्स करने का, है ना, power to fix the price या power to influence the price, इसे ही क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं बार्गेनिंग पावर। क्या बोलते हैं इसे? बार्गेनिंग पावर, ठीक है। सो मार्केट स्ट्रक्चर भी डिपेंड करता है। जैसे एग्जांपल, परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में इंडिविजुअल सेलर के पास कोई बार्गेनिंग पावर नहीं होता, जो मार्केट में प्राइस चल रहा है उसे ही एक्सेप्ट करना पड़ता है। सो हम चार प्रकार के मार्केट स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ने वाले हैं, perfect competition, then monopoly, monopolistic and oligopoly. ध्यान देंगे सबसे पहले परफेक्ट कंपटीशन के इसके फीचर्स देखेंगे। 10 से 12 एमसीक्यूज जो है हमारे यही फीचर्स में से आ जाते हैं। पहला फीचर देखेंगे, बोलते हैं परफेक्ट कंपटीशन कैसा होता है। बोलते हैं परफेक्ट कंपटीशन एक ऐसा मार्केट है जहां पे large number of buyers and seller होते हैं। क्या होते हैं जहां पे? जहां पे होते हैं बेटा large number of buyers and seller. तो जल्दी से लिख देंगे large number of buyers and sellers. बोलते हैं large number of buyers and sellers का मतलब क्या है? इसका मतलब ये होता है कि हमारे मार्केट में एक इंडिविजुअल बायर या एक इंडिविजुअल सेलर का जो कंट्रीब्यूशन है टोटल मार्केट में बहुत छोटा होता है। इतने सारे सेलर हैं कि एक इंडिविजुअल सेलर अपने आउटपुट को कम ज्यादा करके मार्केट के प्राइस को अफेक्ट, मार्केट के प्राइस को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता। सो बोलते हैं share of each seller each buyer is too small that they are unable, क्या लिखेंगे यहाँ पे, that they are unable to influence the price, demand और सप्लाई। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट बात आती है बेटा यहाँ पे किस प्रकार के प्रोडक्ट्स होते हैं। बोलते हैं परफेक्ट कंपटीशन में होते हैं होमोजीनस प्रोडक्ट्स। कैसे होते हैं यहाँ पे? यहाँ पे होमोजीनस प्रोडक्ट्स बिकते हैं। होमोजीनस का मतलब होता है दोस्तों आइडेंटिकल, एकदम सेम टू सेम। बोलते हैं सारे जो सेलर्स होते हैं वो एकदम आइडेंटिकल प्रोडक्ट्स बेचते हैं, राइट। और इसके वजह से ही, इसके वजह से ही क्या, इसके वजह से ही बेटा सारे प्रोडक्ट्स एक दूसरे के क्या होते हैं, परफेक्ट सब्सटीट्यूट्स होते हैं। सारे प्रोडक्ट्स एक दूसरे के क्या होते हैं, परफेक्ट सब्सटीट्यूट्स होते हैं। बोलते हैं कि चूंकि सारे सेलर्स के प्रोडक्ट सेम हैं, चूंकि सारे सेलर्स के प्रोडक्ट सेम हैं, इसलिए बायर्स के पास कोई प्रेफरेंस नहीं होता कि सेलर ए से ही खरीदूंगा, सेलर बी से ही खरीदूंगा। अरे सारे सेलर सेम प्रोडक्ट ही बेच रहे हैं। बोलते हैं buyers have no preference, they have no preference between different sellers and different units of goods. Next बात आती है बेटा कि हमारे परफेक्ट कॉम्पिटिशन में होता है दोस्तों free entry and exit. Free entry and exit मतलब क्या है? ये कोई ऐसा अम्यूजमेंट पार्क नहीं है, कोई गार्डन नहीं है कि गार्डन में अंदर गए तो एंट्री फी देना पड़ता। फ्री एंट्री एग्जिट है मतलब कोई भी प्रकार के बैरियर्स नहीं होते हैं मार्केट में एंटर करने के। So there are no legal और मार्केट रिलेटेड बैरियर्स, है ना। तो यहाँ पे फ्री एंट्री एग्जिट है, कभी भी कोई भी ऑर्गेनाइजेशन परफेक्ट कॉम्पिटिशन का पार्ट बन सकता है।
अपना गुड्स वगैरह बेच सकता है, कभी भी मार्केट को छोड़ के जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बोलते हैं जब किसी भी मार्केट में ये तीन कंडीशन पूरी होती है ना, तो उस मार्केट को बोला जाता है कि वो एक प्योर कंपटीशन, मतलब उस मार्केट में प्योर कंपटीशन एग्जिस्ट करता है, ऐसा बोला जाता है। वापस से तो आपको एमसीक्यू आता है कि किसी मार्केट में प्योर कंपटीशन एग्जिस्ट करता है, इस किसी मार्केट में प्योर कंपटीशन एग्जिस्ट करता है, ये कैसे पता चलेगा? ये तीन कंडीशन को चेक करना पड़ेगा, large number of buyers and sellers, homogeneous या आइडेंटिकल प्रोडक्ट्स, एंड तीसरा फ्री एंट्री एंड एग्जिट। अगली बात देखेंगे नेक्स्ट। फिर आता है बेटा कि यहाँ पे होता है आपका, तो ये है आपके तीन कंडीशन प्योर कंपटीशन के। बोलते हैं हम क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं कि परफेक्ट कंपटीशन मार्केट के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, परफेक्ट कंपटीशन मार्केट कैसा होता है। ओके सर, तो ये प्योर कंपटीशन क्या है? हम बोलते हैं किसी मार्केट में कंपटीशन प्योर है या नहीं, कैसे पता चलेगा? अगर ये तीन चीजें होती है किसी मार्केट में तो ही प्योर कंपटीशन होता है, समझा? मतलब कि ये कंडीशन प्योर कंपटीशन की नहीं है, ये क्या है, ये इसके ही फीचर्स हैं। तो परफेक्ट कंपटीशन के टोटल ये छह फीचर हैं, जिसमें से अगर ये तीन फीचर किसी भी मार्केट में देखने को मिले तो ऐसा बोलते हैं कि यहाँ पे प्योर कंपटीशन एग्जिस्ट करता है। ओके, परफेक्ट कंपटीशन के और क्या फीचर है? बोलते हैं यहाँ पे हम अज्यूम करते हैं, मतलब जनरली परफेक्ट कंपटीशन में ये माना जाता है कि यहाँ पे परफेक्ट नॉलेज होता है मार्केट कंडीशन का। मतलब बोलते हैं हमारे बायर्स एंड सेलर्स को पूरी जानकारी है, बायर्स के पास पूरी जानकारी है कि कौन सा प्रोडक्ट कहाँ पे मिलेगा, कौन सा सेलर बेचता है, क्या प्राइस चल रहा है मार्केट में, राइट। तो सेलर्स को यहाँ पे अलग से एडवर्टीजमेंट करने की जरूरत नहीं होती। बोलते हैं there is very low transaction cost, है ना। ये जो भी मैं लिखवा रहा हूँ ये सब एमसीक्यू वाले पॉइंट्स हैं। बोलते हैं परफेक्ट कॉम्पिटिशन में बहुत ही लो होता है ट्रांजैक्शन कॉस्ट, मतलब बोलते हैं बायर्स एंड सेलर्स को एक दूसरे को ढूंढने में बहुत ज़्यादा समय, पैसा, क्या बताइए, लगाना नहीं पड़ता। यहाँ पे सेलर्स को कोई भी एडवर्टीजमेंट करने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी बायर्स को पता है कि सेलर्स कहाँ पर है और कौन से प्रोडक्ट बेचते हैं। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, अगली बात देखेंगे। हाँ, फिर आता है बेटा all firms, all firms individually are price, all firms individually are क्या बताइए, all firms individually are price takers, याद आ रहा है, अंडरटेकर। बोलते हैं यहाँ पे सारे फर्म्स इंडिविजुअली क्या होते हैं, प्राइस टेकर्स होते हैं। बोलते हैं कि फर्म्स हैव टू, क्या लिखेंगे यहाँ पे, फर्म्स हैव टू, बोलते हैं मार्केट में जो प्राइस डिसाइड होती है ना, जो मार्केट में प्राइस डिसाइड होती है उस प्राइस को अपनाना ही पड़ता है, ऑप्शन नहीं है। फर्म्स हैव टू एक्सेप्ट, है ना, फर्म्स यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा, एक मिनट, यहाँ पे लिखना पड़ेगा हैव टू एक्सेप्ट।
have to accept, जो मार्केट में प्राइस चल रही है उस प्राइस को एक्सेप्ट करना ही पड़ता है, कोई ऑप्शन नहीं है। सेम चीज बेटा कंज्यूमर को भी अप्लाई होता है। मतलब एमसीक्यू आता है, एमसीक्यू आ सकता है आपको कि मुझे बताइए क्या परफेक्ट कंपटीशन में जो प्राइस टेकिंग है, परफेक्ट कंपटीशन में बेटा जो प्राइस टेकिंग वाला जो चीज़ है, प्राइस टेकर, क्या सिर्फ सेलर प्राइस टेकर होता है क्या? क्या सिर्फ सेलर प्राइस टेकर होता है परफेक्ट कंपटीशन में? नहीं, बायर भी प्राइस टेकर होता है। मतलब कि सेलर जो है, मतलब कि बेटा सेलर जो है ना, ये अपने मर्जी से प्राइसेस को बढ़ा नहीं सकता, और बायर जो है ना, ये भी अपने मर्जी से डिस्काउंट वगैरह नहीं मांग सकता। जो मार्केट में प्राइस चल रही है वो दोनों को माननी ही पड़ेगी, एक्सेप्ट करनी पड़ती है। ऐसा ऐसा क्यों? क्योंकि large number of buyer and seller है। अगर बायर बोलेगा प्राइस कम करो तो सेलर बोलेगा है तेरे जैसे बहुत बायर है, तेरे को नहीं होना गया प्राइस में, चल निकल। और अगर क्या बताइए सेलर ने बोला कि ज़्यादा प्राइस दो तो ही बेचूंगा, तो बायर बोलेगा है तेरे जैसे बहुत सेलर है, देखो जो प्राइस चल रही मार्केट में उसमें बेचना है तो बेच, तो मैं दूसरे सेलर के पास जाता हूँ। ये समझ रहे बात क्या बोल रहा हूँ? तो प्राइस टेकिंग दोनों पे एप्लीकेबल होता है, ठीक है। आगे बोलते हैं there is perfect knowledge and perfect mobility. Perfect knowledge मतलब सब सारे बायर सेलर को पूरा आ, पूरी जानकारी है मार्केट के बारे में। परफेक्ट मोबिलिटी होता है बेटा फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का, मतलब कि यहाँ पे कोई भी सेलर ऐसा रिसोर्सेस को रोक के नहीं रखता। जैसे मोनोपोली वाला क्या करता है, उसके प्रोडक्ट को बनने के लिए जो रिसोर्सेस लगते हैं ना वो अपने कंट्रोल में रखता है, ताकि दूसरे ऑर्गेनाइजेशन मोनोपोली मार्केट में आ ही ना सके। पर यहाँ पे ऐसा नहीं होता, यहाँ पे होता है परफेक्ट मोबिलिटी ऑफ रिसोर्सेस। तो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन जिसको जो यूज करने कर सकता है, कोई मना ही नहीं होती, ठीक है। फिर भी अगर कोई सेलर होशियारी मारेगा और प्राइसेस को बढ़ाने की कोशिश करेगा तो उसके सारे कस्टमर्स छोड़ के चले जाएंगे उसको। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट बात। नेक्स्ट बोलते हैं बेटा कि परफेक्ट कंपटीशन क्या है? बोलते हैं perfect competition is a myth. क्या बोलते हैं? बोलते हैं perfect competition is a myth, याद रखेंगे। सर मिथ का मतलब क्या है? मिथ का मतलब होता है एक मनगढ़ंत कहानी, मतलब कि जो रियल लाइफ में देखने को ना मिले। बोलते हैं कोई मार्केट में ये सारे फीचर देखने को मिले ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो परफेक्ट कंपटीशन क्या है? सिर्फ एक मिथ है। और फिर आगे एग्जाम्पल दिए, बोलते हैं एग्रीकल्चर प्रोडक्ट क्या है? परफेक्ट कंपटीशन। आपको एमसीक्यू आएगा, स्टॉक एक्सचेंज, स्टॉक एक्सचेंज कैसा मार्केट है? Perfect competition. हमारा foreign exchange market, then precious metal का गोल्ड सिल्वर प्लेटिनम जहां पे बिकता हो, कैसा मार्केट है? Perfect competition. सर आप सोच लो आप क्या बोलना चाह रहे हो, पहले खुद ही मिथ बोलते हो, खुद ही एग्जाम्पल देते हो। बोलते हैं ये सारे ये सारे एग्जाम्पल है परफेक्ट कंपटीशन के। क्यों? क्योंकि इन markets में परफेक्ट कंपटीशन के ज्यादातर फीचर देखने को मिलते हैं, इसीलिए। वैसे ये जैसे stock exchange, foreign exchange market, ये भी परफेक्ट मतलब एकदम प्योरली है ना, इसमें परफेक्ट कंपटीशन के सारे फीचर्स आते हैं ऐसा नहीं है, पर ज्यादातर फीचर देखने को मिलते हैं, इसलिए इनको एग्जाम्पल में मानते हैं परफेक्ट कंपटीशन के। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट।
फिर बात आती है कि हम जो है परफेक्ट कंपटीशन इंडस्ट्री का शॉर्ट रन में इक्विलिब्रियम कैसे निकालेंगे। अब इसके लिए हमें समझना पड़ेगा कि सबसे पहले इंडस्ट्री क्या होता है। बोलते हैं इंडस्ट्री का मतलब होता है large number of independent firms in similar business. तो जब मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं सिमिलर बिजनेस में, इसे क्या बोलते हैं, इन्हें बोलते हैं बेटा एक इंडस्ट्री, है ना। So group of firms in similar type of business, तो सारे फर्म्स को एक साथ मिला के क्या बोलेंगे, इंडस्ट्री। यस, मतलब क्या बताइए, जैसे कि मैंने बोला कि ये हमारा मार्केट है और इसमें बहुत सारे सेलर्स हैं, ये सब कौन है, ये सारे सेलर्स हैं। तो ये सारे सेलर्स को एक साथ क्या बोलूंगा, इसको बोलूंगा पूरा इंडस्ट्री। और इसमें एक इंडिविजुअल सेलर को हम क्या बोलेंगे, फर्म। ऐसा तो इंडिविजुअल सेलर मतलब इंडिविजुअल फर्म, और सारे सेलर्स को एक साथ बोलना है तो इंडस्ट्री बोलते हैं। परफेक्ट कंपटीशन का इंडस्ट्री इक्विलिब्रियम पे कब आता है, बोलते हैं जब हमारे मार्केट में, मार्केट में जब हमारे मार्केट, मार्केट मतलब यहाँ पे इंडस्ट्री बोल रहा है वो, ठीक है ना, जब हमारे मार्केट में या परफेक्ट कंपटीशन इंडस्ट्री में जो मार्केट डिमांड कर्व होता है, जब वो मार्केट सप्लाई कर्व से इंटरसेक्ट करेगा, जब market demand curve market supply curve से इंटरसेक्ट करता है, तो उस उससे जो प्राइस हमारी आती है, यही वाली प्राइस, यही वाली प्राइस जो है इंडिविजुअल सेलर जो है, यही वाली मार्केट में जो प्राइस डिटरमिन होती है, यही वाली प्राइस इंडिविजुअल सेलर ले लेता है, एक्सेप्ट कर लेता है। ऐसा इसको बोलते हैं प्राइस टेकिंग। क्या बोलते हैं इसको, प्राइस टेकिंग। कि मार्केट में जो प्राइस डिसाइड, सबसे पहले मार्केट में डिसाइड होगी price, market demand market supply curve से, और ये जो प्राइस डिसाइड हुई, अब ये प्राइस बाकी सारे सेलर्स, इंडिविजुअल सेलर अपना लेते हैं। तो आपको एमसीक्यू आएगा, क्या एमसीक्यू आएगा, आपको बोलेगा परफेक्ट कंपटीशन इंडस्ट्री का डिमांड कर्व कैसा होता है, परफेक्ट कंपटीशन इंडस्ट्री का डिमांड कर्व डाउनवर्ड स्लोपिंग, लेकिन परफेक्ट कंपटीशन का firm, individual firm, perfect competition individual seller का डिमांड कर्व कैसा होता है, वो होता है बेटा horizontal, parallel to X axis. समझ रहे हो बात? आगे बढ़ेंगे, इधर आओ। बोलते हैं तो हमारा industry, perfect competition industry short run में इक्विलिब्रियम में कब होगा, जब market demand curve market supply curve से इंटरसेक्ट करेगा, उस पॉइंट पे इक्विलिब्रियम में आ जाता है पूरा इंडस्ट्री। अब बात आती है तो सर फिर हमारा परफेक्ट कंपटीशन फर्म मतलब इंडिविजुअल फर्म इक्विलिब्रियम पे कब आता है, है ना। ओके, तो इसके लिए पहले ना आपको थोड़े से बेसिक्स उन्होंने समझाए है ना, मतलब मैंने मेरे नोट्स में डाले बेसिक्स, ठीक है। ये सारी चीज़ें स्टडी मटेरियल के हिसाब से ही है। जिन बच्चों के पास, अच्छा कुछ बच्चों को डाउट है ऐसा, देखो मेरे ना बेटा एक बुक आती है जिसको हम बोलते हैं इको शास्त्र। क्या बोलते हैं, एक बुक आती है जिसे इको शास्त्र बोलते हैं, ठीक है, इको शास्त्र, बीसी के शास्त्र, ठीक है। तो हमारी ये दो बुक्स होती है जो होती है आपकी रेगुलर बुक्स।
ये हमारी क्या होती है, ये हमारी रेगुलर बुक्स होती है, डिटेल बुक्स है ये, डिटेल्ड में इसमें सारी चीज़ें दी होती हैं, ठीक है। फिर एक हो, एक मैंने लॉन्च किया था बेटा सुपर चार्ट बुक। क्या लॉन्च किया था? सुपर चार्ट बुक, ठीक है। ये क्या है? ये रिवीजन पर्पस के लिए हमने बनाया था, इसमें पूरा economics बीसी के कवर्ड है, करेक्ट। एंड एक मेरी बुक थी बेटा एमसीक्यू कंपाइलर। ये किसके लिए होता है बेटा? ये होता है एमसीक्यू प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। अब कुछ बच्चों का डाउट ऐसा था कि सर हमारे पास अगर इको शास्त्र बुक है तो क्या हमें ये मैराथन के नोट्स प्रिंट करवाने की ज़रूरत है? ये आपका ऑप्शन है। अगर जैसे इको शास्त्र में सारी चीज़ें दी हुई है तो जब, जब मैं ये टॉपिक पढ़ रहा हूँ आप वो पेज ओपन करके बैठ सकते हैं। समझ रहे बात क्या बोलना चाह रहा हूँ? आपके इको शास्त्र में सब चीज़ें दिया हुआ है। सेम चीज़ सुपर चार्ट बुक, इसमें भी रिवीजन पर्पस के लिए जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जो मैं यहाँ पे कवर कर रहा हूँ ये सारे दिए सुपर चार्ट बुक में। तो सुपर चार्ट बुक अगर आपके पास है, आपने परचेज किया है, आप वो लेके बैठ सकते हैं ये देखने के लिए, ठीक है। और बाद में क्या करना है आपको, जैसे ही सेशन हो जाता है बाद में हमारे एमसीक्यू कंपाइलर बुक से आप एमसीक्यू सॉल्व कर सकते हैं, राइट। समझ पा रहे हो बात? हाँ, लेकिन बेटा इसका पीडीएफ नहीं आता, मैं पहले ही आपको बता रहा हूँ, इसका पीडीएफ नहीं मिलता है। अगर फिर भी कोई पीडीएफ बनाता है तो उन पर फिर लीगल एक्शन वगैरह लिया जाता है। कृपया करके ऐसा ना करें, कॉपीराइटेड कंटेंट है, ये अलग से आपको लेना होता है, आपको लेना है तो लीजिए, नहीं लेना है मत लीजिए, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, आप यहाँ पे हमारे साथ पढ़ सकते हैं। चलो बढ़ेंगे आगे नेक्स्ट। अब बोलते हैं कि हमारा इंडिविजुअल फर्म जो है वो इक्विलिब्रियम में कैसा आता है। बोलते हैं पहली बात, बोलते हैं एक फर्म इक्विलिब्रियम में तब आता है जब वो अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करेगा। अब मैंने कल आपको पढ़ाया था बिहेवियरल प्रिंसिपल, प्रिंसिपल नंबर 2, कि प्रॉफिट मैक्सिमाइज कब होता है, जब M R equal to M C होता है, है ना। तो हम उस पॉइंट पे जाएंगे। अभी सिर्फ याद रखें कि एक इंडिविजुअल फर्म इक्विलिब्रियम पे कब आएगा। इक्विलिब्रियम मतलब एक ऐसा लेवल जहां पे हम फुल्ली सेटिस्फाइड हो, अ स्टेट ऑफ रेस्ट, जहां पे आके हम, जहां पे आके हम थमना चाहेंगे, रुकना चाहेंगे। तो एक इंडिविजुअल फर्म क्या चाहेगा कि हमारा प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो जब हमारा प्रॉफिट सबसे ज़्यादा हो जाएगा हम उतना लेवल प्रोडक्शन करना चाहेंगे। सो फर्म इक्विलिब्रियम कब आएगा, जब प्रॉफिट मैक्सिमाइज होगा। अब बोलते हैं जो लेवल ऑफ आउटपुट पे आपका प्रॉफिट मैक्सिमम आता है उस लेवल ऑफ आउटपुट को बोलते हैं इक्विलिब्रियम आउटपुट, ठीक है। और इस लेवल पे जब हम पहुंचते हैं तो हम क्या, हम आउटपुट को कम भी नहीं करते, ज़्यादा भी नहीं करते। क्यों? क्योंकि इस पे हमारा प्रॉफिट मैक्सिमम आता है इक्विलिब्रियम आउटपुट पे। इसलिए बोलते हैं कि परफेक्ट कॉम्पिटिशन फर्म क्या होते हैं, अंडरटेकर होते हैं, price takers. They have to accept price determined by the market, मैंने अभी जस्ट बताया था। नेक्स्ट फिर आपको एमसीक्यू आता है कि इंडिविजुअल फर्म का, है ना, demand curve of individual perfect competition firm कैसा होता है। तो ये होता है बेटा, याद रखेंगे, परफेक्टली या इनफाइनाइटली इलास्टिक, है ना, या हम क्या बोलते हैं इसको, हॉरिजॉन्टल पैरेलल टू द, है ना, horizontal parallel to the X axis, समझ रहे बात, horizontal parallel to the X axis. बड़े आगे नेक्स्ट अगली बात।
ठीक है ना। तो यहाँ पे एमसीक्यू आएगा कि इलास्टिसिटी कैसे होंगी, perfectly elastic. Next, perfect competition firm में सप्लाई कर्व क्या होता है, चलो फास्ट बताइए। परफेक्ट कंपटीशन फर्म में सप्लाई कर्व क्या होता है, याद रखेंगे, ये बच्चे भूल जाते हैं, अभी लॉजिक में नहीं जा सकते, सिर्फ लिख लीजिए। परफेक्ट कंपटीशन फर्म में सप्लाई कर्व होता है बेटा marginal cost curve above the average variable cost curve. बस अभी फिलहाल इतना लिख लो आप, इसके एक्सप्लेनेशन में नहीं जा सकते, सिर्फ याद रखेंगे कि जो मार्जिनल कॉस्ट कर्व होता है ना वो सिर्फ पर, सिर्फ और सिर्फ परफेक्ट कंपटीशन की बात कर रहा हूं। मार्जिनल कॉस्ट कर्व परफेक्ट कंपटीशन में सप्लाई कर्व की तरह बिहेव करता है। सो मार्जिनल कॉस्ट का जो पोर्शन होता है above the average variable cost curve, वो वाला पोर्शन परफेक्ट कंपटीशन का सप्लाई कर्व की तरह बिहेव करता है, याद रखेंगे, एमसीक्यू आता है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, अगली बात। अब बात आती है conditions for equilibrium of perfect competition firm in short run. Sir आपने यहाँ पे पहले क्या बताया कि परफेक्ट कंपटीशन इंडस्ट्री, मैंने सबसे पहले क्या बताया आपको, मैंने सबसे पहले आपको बताया परफेक्ट कंपटीशन इंडस्ट्री जो है ये शॉर्ट रन इक्विलिब्रियम में कब आएगी। तो मैंने इसका बोला भैया देखो जब मार्केट डिमांड मार्केट सप्लाई से इक्वल हो जाएगा। अब मैं आपको बोल रहा हूं कि perfect competition firm short run में इक्विलिब्रियम में कब आएगा, तो बोलते इसमें दो कंडीशन है, इसमें दो कंडीशन है। बोलते हैं फर्स्ट ऑर्डर कंडीशन, क्या है दो कंडीशन। बोलते देखो ये फर्स्ट ऑर्डर सेकंड ऑर्डर क्या है, बोलते पहले प्यार होता है और फिर शादी होगी, या दूसरे तरीके से देखो पहले दोस्ती होगी फिर ही तो प्यार हो पाएगा ना बेटा। ऐसा होता है क्या पहले प्यार फिर दोस्ती? बोले पहले फर्स्ट ऑर्डर कंडीशन, बोले अगर समझो दोस्ती हो गई फिर चेक करेंगे ना कि प्यार है या नहीं। समझ पा रहे हो क्या बोलना चाह रहा हूं? अगर दोस्ती ही नहीं है तो प्यार कैसे होगा? बस वैसे ही बोलते फर्स्ट ऑर्डर कंडीशन का मतलब है कि इक्विलिब्रियम अगर चेक करना है तो पहले पहला कंडीशन पूरा हो रहा है क्या, अगर ये पूरा होगा तो ही दूसरा कंडीशन चेक करना है। अगर पहला वाला ही कंडीशन पूरा नहीं हो रहा तो दूसरा चेक करने की जरूरत नहीं है। चेक करो, फर्स्ट कंडीशन बेटा इसमें होता है, फर्स्ट ऑर्डर कंडीशन आपका होता है कि M R should be equal to M C. क्यों? क्योंकि इंडिविजुअल फर्म इक्विलिब्रियम में कब आता है? जब वो प्रॉफिट मैक्सिमाइज करता है तब, तो इसलिए M R equal to M C. झेपा गया, झेपे सबको आ गया। अब अगर समझो M R equal to M C हो गया तो सेकंड ऑर्डर कंडीशन होता है। अब अगर ये हो रहा है तो अब आप चेक करो कि क्या हमारा मार्जिनल कॉस्ट कर्व हमारे एम आर कर्व को नीचू से कट कर रहा है या नहीं।
क्या marginal cost curve MR curve को नीचू से कट कर रहा है या नहीं, या इसको दूसरे तरीके से बोलते हैं कि क्या मार्जिनल कॉस्ट कर्व का पॉजिटिव स्लोप है या नहीं इक्विलिब्रियम पे। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है किसी पॉइंट पे तो वो इक्विलिब्रियम पॉइंट हो जाता है परफेक्ट कंपटीशन फर्म का शॉर्ट रन में। अच्छा आइए इधर, जैसे कि यहाँ पे चेक करो, हमने इंडिविजुअल फर्म का डिमांड कर्व बनाया। सर कैसे पता चला कि ये परफेक्ट कंपटीशन इंडिविजुअल फर्म का ही है? देखो यहाँ पे जो एवरेज रेवेन्यू कर्व है ना हमारा, एवरेज रेवेन्यू, यही हमारा डिमांड कर्व होता है, मैंने कल ही आपको बताया था। और ये है हॉरिजॉन्टल। अच्छा, और ये कहाँ होता है ऐसा? सिर्फ परफेक्ट कंपटीशन में होता है। मतलब मैं ये डायग्राम को देख के ही बता सकता था कि ये परफेक्ट कंपटीशन फर्म का डायग्राम बनाया है। ओके, तो ये हमारा एवरेज रेवेन्यू कर्व, यही डिमांड कर्व और यही मार्जिनल रेवेन्यू। क्योंकि मैंने आपको कल पढ़ाया था कि सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ परफेक्ट कंपटीशन में ऐसा होता है, सिर्फ और सिर्फ परफेक्ट कंपटीशन में ऐसा होता है कि जो आपका, जो आपका मार्जिनल रेवेन्यू होता है वो एवरेज रेवेन्यू से इक्वल होता है। This happens only in perfect competition. याद आ रहा है, कल करवाया था। ओके, तो जो मेरा एवरेज रेवेन्यू कर्व है या जो मेरा डिमांड कर्व है वही मेरा क्या हो जाएगा बताओ? वही मेरा हो जाएगा मार्जिनल रेवेन्यू कर्व। समझे क्या बात? अब मार्जिनल कॉस्ट कर्व जो है वो होता है यू शेप्ड, आपको पढ़ा था economics चैप्टर थ्री में, ये यू शेप्ड का होता है। अब चेक करो, हमारा ये जो marginal cost and marginal revenue ये दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं। अच्छा, तो यहाँ पे भी M R equal to M C है, है ना, और यहाँ पे भी M R equal to M C है, लेकिन यहाँ पे एम सी कर्व ऊपर से कट कर रहा है। अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर ऐसा कैसे? बोले अगर आप यहाँ से देखोगे तो नीचे से कट कर रहा है। बेटा दनादन फटके लगाऊंगा। आप जब बुक पढ़ते हो तो क्या इस डायरेक्शन में पढ़ते हो कि इधर से पढ़ते हो? किस डायरेक्शन से पढ़ते हैं आप? ये लेफ्ट टू राइट पढ़ते ना, वैसे ही ग्राफ को जब देखा जाता है लेफ्ट टू राइट देखा जाता है। समझे क्या बात क्या बोल रहा हूं? मतलब कि आपको इधर से देखना है लेफ्ट टू राइट। तो जब ये ऐसा जा रहा है मतलब ये ऊपर से नीचे काट रहा है, समझे क्या बात? ओके, मतलब कि मार्जिनल कॉस्ट ऊपर से कट कर रहा है मार्जिनल रेवेन्यू को, मतलब कि ये इक्विलिब्रियम नहीं है। अगर हम और, और अगर आउटपुट बढ़ाए ना, अगर हम यहाँ पे रुक गए तो प्रॉफिट मैक्सिमम नहीं होगा। अगर हमने और आउटपुट बढ़ाया ना तो मार्जिनल रेवेन्यू ज़्यादा होगा और मार्जिनल कॉस्ट कम रहने वाला है। अरे मतलब और प्रॉफिट कमाने की गुंजाइश बची है, इसलिए हम और आउटपुट बनाएंगे। कब तक? यहां तक। बोलते हैं ये हमारा होगा इक्विलिब्रियम पॉइंट। सर ये इक्विलिब्रियम पॉइंट कैसे होगा? क्योंकि यहाँ पे एम आर एम सी को इंटरसेक्ट कर रहा है और एम सी कर्व नीचे से कट कर रहा है एम आर को। अब झेपिस बताओ जल्दी से, क्या बात समझ में आ गई या नहीं बताओ? तो ये हमारा इक्विलिब्रियम पॉइंट होगा यहाँ पे इस कंडीशन के हिसाब से। नेक्स्ट, अब बात आती है कि क्या परफेक्ट कंपटीशन फर्म को शॉर्ट रन में नॉर्मल प्रॉफिट हो सकता है? यस, तो याद रखेंगे नॉर्मल प्रॉफिट कैसे आता है? बोलते हैं जब हमारा एवरेज रेवेन्यू, लिख दीजिए प्लीज, नॉर्मल प्रॉफिट कैसे आता है? बोलते हैं जब हमारा एवरेज रेवेन्यू एवरेज कॉस्ट से इक्वल है एट इक्विलिब्रियम।
है ना, जब इक्विलिब्रियम पॉइंट पे एवरेज रेवेन्यू एवरेज कॉस्ट से इक्वल होगा तो नॉर्मल प्रॉफिट आता है। क्या ऐसा हो सकता है शॉर्ट रन में? यस, ऐसा शॉर्ट रन में हो सकता है। अच्छा, क्या ऐसा हो सकता है कि शॉर्ट रन में इक्विलिब्रियम लेवल पे हमारा एवरेज रेवेन्यू ज़्यादा हो एवरेज कॉस्ट से? हाँ, तो आपको सुपर नॉर्मल प्रॉफिट होगा। या क्या ऐसा हो सकता है कि शॉर्ट रन में आपके इक्विलिब्रियम पॉइंट पे लॉसेस हो सकते हैं क्या परफेक्ट कॉम्पिटिशन फर्म को? हाँ भाई हाँ, जब एवरेज रेवेन्यू कम होगा एवरेज कॉस्ट से। तो ये तीनों चीज़ें हो सकती हैं कहाँ पे? शॉर्ट रन में। लेकिन अब बात करते हैं कि equilibrium of perfect competition firm in the long run. अच्छा, मतलब अब क्या बोल रहे हैं हम, अब क्या हम बोल रहे हैं, चेक करो। हम्म, एक मिनट रुकिए तो जरा सा। अब क्या बोल रहे हैं, अब हम बोल रहे हैं पहली बात, पहला तो मैंने आपको क्या बोला, पहला इसमें perfect competition firm short run में इक्विलिब्रियम में कब होता है, जब M R equal to M C और एम सी जो है वो नीचू से कट कर रहा है, है ना, या एम सी का पॉजिटिव स्लोप है, है ना, एट इक्विलिब्रियम, तो ऐसा होता है, करेक्ट। अच्छा, ये एक बात होगी। अब हम दूसरा क्या पढ़ रहे हैं, नेक्स्ट, हम नेक्स्ट चीज़ दोस्तों मेरे राजा, हम नेक्स्ट चीज़ पढ़ रहे हैं, हम अगली चीज़ पढ़ रहे हैं अभी कि perfect competition firm long run में इक्विलिब्रियम में कब होता है। समझे अभी क्या पढ़ रहे हैं हम? अब हम पढ़ रहे हैं कि perfect competition firm long run में इक्विलिब्रियम में कब आएगा। समझे बात? देखो यही कंफ्यूजन होता है ना, इसलिए मैंने यहाँ पे एक साथ समराइज्ड वे में भी लिखवा रहा हूँ आपको, ठीक है। इधर आओ, अब बोलते देखो, जैसे हमने शॉर्ट रन के लिए कंडीशन पढ़ी थी ना, वैसे लॉन्ग रन के लिए कंडीशन ये होती है कि लॉन्ग रन में परफेक्ट कंपटीशन फर्म इक्विलिब्रियम में तब होता है जब वो ऐसे लेवल ऑफ प्रोडक्शन, ऐसा लेवल ऑफ आउटपुट बनाए जहां पे उसका, जहां पे उसका long run average cost curve minimum आए। वापस से बोल रहे हैं कि लॉन्ग रन में परफेक्ट कंपटीशन फर्म इक्विलिब्रियम में तब होता है जब हम ऐसा लेवल ऑफ आउटपुट बना रहे हैं जहां पे at level of output where, क्या बताइए, long run average cost is minimum, समझे? तो ये कंडीशन है, ऐसा है, ठीक है। आइए इधर वापस आएंगे तो बोलते हैं देखो यहाँ पे ध्यान दो, बोलते हैं पहली बात आप सबको ये तो फर्क पता होगा, शॉर्ट रन क्या होता है, एक ऐसा टाइम पीरियड जहां पे हम सिर्फ लेबर को वेरी कर सकते हैं, कैपिटल को वेरी नहीं कर सकते, है ना। एक फैक्टर वेरिएबल, एक फैक्टर फिक्स्ड, या एटलीस्ट एक फैक्टर फिक्स्ड होना चाहिए शॉर्ट रन के लिए। लॉन्ग रन क्या होता है, एक ऐसा टाइम पीरियड जहां पे हम हमारे हम हमारे स्केल ऑफ ऑपरेशन को बदल सकते हैं, ऑल्टर कर सकते हैं, मतलब बदल सकते हैं। स्केल ऑफ ऑपरेशन का मतलब क्या होता है, जब हम हमारे सारे इनपुट को एक साथ है ना, साइमल्टेनियसली इंक्रीज करते हैं, साइमल्टेनियसली इंक्रीज या डिक्रीज करते हैं, इसे बोलते हैं स्केल ऑफ प्रोडक्शन चेंज करना। तो लॉन्ग रन एक ऐसा टाइम पीरियड होता है जहां पे हमारे सारे इनपुट वेरिएबल हो जाते हैं, इसलिए हम स्केल ऑफ ऑपरेशन को बदल सकते हैं कि इसमें लॉन्ग रन में, ठीक है। और लॉन्ग रन में क्या होता है कि हमारे फर्म्स जो होते हैं they are free to enter exit, मतलब लॉन्ग रन में होता है कि लोग आते हैं जाते हैं, लॉन्ग रन में होता है। जनरली शॉर्ट रन में एंटर एग्जिट होती नहीं जनरली, जितने नंबर ऑफ फर्म्स रहते हैं उतने ही रहता है ऐसा, ठीक है। अब आएंगे वापस, बोलते हैं perfect competition firm long run के इक्विलिब्रियम में कब आएंगे? जब वो ऐसा ऐसा प्रोडक्शन कर रहे हैं, ऐसा लेवल ऑफ आउटपुट बना रहे हैं जहां पे आपका मिनिमम आ रहा है, at the minimum point of minimum point of long run average cost curve. समझे बात? Yes, which is tangent to the demand curve defined by the market price, है ना। डिमांड कर्व मतलब यहाँ पे क्या आपका एमआर या एवरेज रेवेन्यू कर्व, ठीक है। बस, तो ये क्या है बताओ, ये क्या है, ये इसका कंडीशन है। अब हम इसको और एक्सप्लेन नहीं कर सकते फिलहाल, बस याद रखेंगे लॉन्ग रन में परफेक्ट कॉम्पिटिशन फॉर इक्विलिब्रियम में कब रहेगा, जब वो प्रोडक्शन कर रहे हैं किस पे, जब वो प्रोडक्शन कर रहे हैं at the minimum point of long run average cost curve and and क्या, which is tangent to which is tangent to the demand curve, ठीक है। तो ये इसका कंडीशन है, किसका, परफेक्ट कॉम्पिटिशन का लॉन्ग रन के इक्विलिब्रियम का, बस इतना याद है। अब आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, आइए इधर। अब बोलते हैं याद रखेंगे लॉन्ग रन में परफेक्ट कॉम्पिटिशन फर्म सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट ही कमा सकते हैं। मतलब क्या है सर? मतलब है कि perfect competition firm short run में नॉर्मल प्रॉफिट भी कमा सकता है, सुपर नॉर्मल भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है, लेकिन परफेक्ट कॉम्पिटिशन में लॉन्ग रन में नॉर्मल प्रॉफिट ही होते हैं। अब एमसीक्यू आता है कि लॉन्ग रन में नॉर्मल प्रॉफिट कहाँ छुपे होते हैं? बोलते हैं लॉन्ग रन में नॉर्मल प्रॉफिट किस में छुपे होते हैं? ये छुपे होते हैं बेटा एवरेज कॉस्ट कर्व में। एवरेज टोटल कॉस्ट मतलब लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट की बात कर रहा है, बस याद रखेंगे क्या कि आपको एमसीक्यू आएगा कि in the long run normal profits are included in the long run average cost, ठीक है। आगे बोलते हैं अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, बोलते हैं यहाँ पे हमारा ये क्या है, ये हमारा है long run average cost curve. इसका मिनिमम पॉइंट कहाँ पे है? बोलते हैं इसका मिनिमम पॉइंट है इधर। क्या ये ये वाला पॉइंट जो मिनिमम पॉइंट, क्या ये टेंजेंट है क्या डिमांड कर्व से? क्या ये डिमांड कर्व से टेंजेंट है यहाँ पे? हाँ सर।
मतलब कि क्या हो गया, मतलब कि यही वाला जो पॉइंट है ना, यही हमारा इक्विलिब्रियम पॉइंट हो गया। अब हमने Economics Chapter 3 में ऐसा पढ़ा था कि जहां पे बेटा आपका long run average cost minimum होता है, वहां पे कोई ना कोई शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट का भी मिनिमम पॉइंट होता है। ऐसा Economics Chapter 3 में पढ़ते हैं। मतलब कि एट इक्विलिब्रियम, एट इक्विलिब्रियम चूंकि हमारा long run average cost minimum point पे है, तो वहीं पे कोई ना कोई short run average cost curve का भी मिनिमम आएगा। So this is equal to short run average cost. समझ रहे हैं? अब हमने Economics Chapter 3 में पढ़ा है कि जहां पे आपका एवरेज कॉस्ट मिनिमम होता है, वहीं से कोई ना कोई मार्जिनल कॉस्ट कर्व भी क्या होगा, मतलब वहीं पे मार्जिनल कॉस्ट उससे इक्वल होता है। तो इसलिए चूंकि ये मिनिमम पॉइंट है इक्विलिब्रियम पे, तो this will be equal to the long run marginal cost. अब जहां पे आपका short run average cost minimum है, वहां से short run marginal cost curve भी तो जाएगा, तो this will be equal to short run marginal cost. अब चूंकि ये इक्विलिब्रियम पॉइंट है, तो हमारा जो मार्जिनल कॉस्ट है that should be equal to marginal revenue, तभी तो प्रॉफिट मैक्सिमाइज होगा। तो this is equal to marginal revenue. और चूंकि हम परफेक्ट कंपटीशन में हैं, तो मार्जिनल रेवेन्यू ही क्या होता है, हमारा प्राइस होता है। तो ये सब चीजें इक्वल हो जाती है हमारे प्राइस से। बस एमसीक्यू आता है कि लॉन्ग रन में परफेक्ट कंपटीशन में क्या होता है, ये सारी चीजें होती हैं, ये सारी चीजें होती हैं। समझे बात? ये मैंने आपको यहाँ पे समझा दिया है कि कैसे हुआ, खत्म, इतना ही है यहाँ पे काम का। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट। अब बात आती है, अरे भाई साहब सर क्या बोल रहे हो, अब बात आती है कि अब बात आती है perfect competition industry long run में इक्विलिब्रियम कब आएगा। मतलब अब क्या बोल रहा है वो, अब वो यहां पे बोल रहा है, अब वो बोल रहा है भैया कि ये लॉन्ग रन में इक्विलिब्रियम में कब होगा। समझे क्या बात, हम क्या पढ़ रहे हैं, क्या ये डायग्राम आपको हेल्प कर रहा है क्या वो चीज़ समझने के लिए? ये डायग्राम हेल्प कर रहा है आपको वो चीज़ समझने के लिए हम जो पढ़ रहे हैं? यस, तो ये समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, ओके। तो अब परफेक्ट कंपटीशन इंडस्ट्री बोलते हैं, इसमें तीन कंडीशन देखनी पड़ती, इसमें तीन कंडीशन देखनी पड़ती। बोलते हैं लॉन्ग रन में पूरी इंडस्ट्री इक्विलिब्रियम में कब होगी? बोलते हैं जब पूरे इंडस्ट्री में इंडिविजुअली जो फर्म है ना वो इक्विलिब्रियम में होने चाहिए। मतलब कि ऑल इंडिविजुअल फर्म जो है वो किस में होनी चाहिए, वो इक्विलिब्रियम पे होनी चाहिए।
दूसरा, there should be no incentive to enter और एग्जिट, मतलब नंबर ऑफ फर्म्स जो है ना अब वो कम ज़्यादा नहीं होंगी। आपके नंबर ऑफ फर्म्स जो है ना यहाँ पे अब वो कम ज़्यादा नहीं होंगी, वो कम ज़्यादा नहीं होगी। क्यों नहीं होगी कम ज़्यादा? क्योंकि हम नॉर्मल प्रॉफिट, सारे इंडिविजुअल फर्म नॉर्मल प्रॉफिट कमा रहे हैं ना, तो वो मार्केट छोड़ के भी नहीं जाएंगे और बाहर वाले भी मार्केट में आएंगे नहीं, क्योंकि सोचेंगे नॉर्मल प्रॉफिट ही मिल रहा है तो हम काय को एंटर करें। नेक्स्ट, और फिर क्या बताइए, थर्ड पॉइंट इसमें होता है कि मार्केट में ऐसा प्राइस चल रहा होना चाहिए जहां पे मार्केट डिमांड मार्केट सप्लाई से इक्वल हो। तो ये हमारा समरी है परफेक्ट कंपटीशन का, ठीक है, ऐसा है। तो यहाँ पे आइए देखो यहाँ पे क्या लिखा है, बोलते हैं कि perfect competition industry long run के इक्विलिब्रियम में कब आएगा? बोलते हैं भैया देखो, जब हमारे all firms in in the industry are in equilibrium, सारे फर्म्स इक्विलिब्रियम में होने चाहिए। नेक्स्ट बोलते हैं क्या बताइए, dash and dash has either, क्या बताइए, आइदर टू एंटर और एग्जिट। बताइए क्या आएगा यहाँ पे, फास्ट क्या लिखेंगे बताओ, all firms have no incentive, no incentive मतलब मतलब कि इंडस्ट्री को छोड़ के जाके भी कुछ ज़्यादा फायदा नहीं, इंडस्ट्री में आके भी कोई ज़्यादा फायदा नहीं नए ऑर्गेनाइजेशंस के लिए, ऐसा। So firms have no incentive, है ना, आइदर टू एंटर और एग्जिट, ऐसा, क्योंकि सारे फर्म्स को नॉर्मल प्रॉफिट ही मिल रहा है। और तीसरा कंडीशन होता है कि प्राइस मार्केट में, है ना, मार्केट में प्राइस ऐसा होना चाहिए such that market supply equal to market demand. जब ये तीनों कंडीशन पूरी होंगी तो perfect competition industry long run के इक्विलिब्रियम में आता है। बोलते हैं चूंकि देखो एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन, एक ऐसा फैक्ट्री जो जो minimum point of long run average cost पे प्रोडक्शन करे ना, उसको बोलते हैं कि वो ऑप्टिमम आउटपुट बना रहा है। और जो ऑर्गेनाइजेशन ऑप्टिमम आउटपुट बनाता है उसे, उस ऑर्गेनाइजेशन को बोलते हैं कि ये एक ऑप्टिमम फर्म है। तो लॉन्ग रन इक्विलिब्रियम में हमारे सारे ही ऑर्गेनाइजेशन, सारे ही इंडिविजुअल फर्म इक्विलिब्रियम में है, मतलब सारे ही individual firm minimum point of long run average cost पे प्रोडक्शन कर रहे हैं। मतलब कि बेटा लॉन्ग रन इक्विलिब्रियम में सारे perfect competition firm optimum firm ही होते हैं। बोलते हैं कि परफेक्ट कंपटीशन एकमात्र ऐसा मार्केट है जिसमें ऑप्टिमम एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज होता है लॉन्ग रन में। ऐसा क्यों? पहला रीजन बोलते हैं क्योंकि परफेक्ट कंपटीशन में हम हमारा आउटपुट बनाते हैं मिनिमम फिजिबल कॉस्ट में। क्यों? क्योंकि हम minimum point of average cost पे प्रोडक्शन कर रहे हैं, इसलिए। बोलते हैं कंज्यूमर जो है वो मिनिमम पॉसिबल प्राइस पे करता है। मतलब इसको बोलते हैं बेटा, लिख देंगे जल्दी से, इसको बोलते हैं कि average revenue equal to marginal cost. एक एडिशनल यूनिट बनाने का खर्चा जितना होता है उतना ही सामने वाले से हम प्राइस चार्ज करते हैं। इसे बोलते हैं बेटा एलोकेटिव एफिशिएंसी। क्या बोलते हैं इसे?
आपको एमसीक्यू आएगा कि एलोकेटिव एफिशिएंसी कहाँ पे अचीव होता है, जहाँ पे average revenue is equal to marginal cost. Next बोलते हैं plants used at full capacity, बोलते हैं यहाँ पे प्लांट्स जो है ना फुल कैपेसिटी पे यूज होता है। फुल कैपेसिटी प्रोडक्शन कब होता है? जब हम मिनिमम पॉइंट ऑफ एलएसी पे प्रोडक्शन करें, कोई वेस्टेज नहीं होता रिसोर्सेज का। मतलब जहाँ पे हमारा एवरेज कॉस्ट मिनिमम होता है वहीं पे हमारा बेटा average cost is equal to marginal cost. इसे बोलते हैं प्रोडक्टिव एफिशिएंसी। क्या बोलते हैं इसे? इसे बोलते हैं गाइज प्रोडक्टिव एफिशिएंसी। तो आपको एमसीक्यू आ सकता है कि प्रोडक्टिव एफिशिएंसी कहाँ अचीव होती है, ये होता है तब। एलोकेटिव एफिशिएंसी कब अचीव होती है? जब ये होता है तब। बोलते हैं सारे फर्म्स लॉन्ग रन में परफेक्ट कंपटीशन में सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट ही कमाते हैं, मतलब सारे firms A R equal to A C वाले लेवल पे होंगे। देन सारे फर्म्स प्रॉफिट को मैक्सिमाइज भी करेंगे, मतलब M R will be equal to M C. और सारे ऑप्टिमम नंबर ऑफ फर्म्स ही होंगे मार्केट में, कोई भी नया फर्म आएगा नहीं, एग्जिस्टिंग फर्म छोड़ के नहीं जाएगा। परफेक्ट कंपटीशन खत्म। इतने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे एमसीक्यू आ सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, अगली बात फिर आता है आपका मोनोपोली। चलिए ध्यान देंगे जल्दी फास्ट। अब परफेक्ट कंपटीशन में ही ज़्यादा समय लगता है, बाकियों में अब इतना समय नहीं लगेगा। चलिए अब बात करते हैं मोनोपोली। मोनोपोली, मोनो का मतलब होता है सिंगल, पोली का मतलब सेलर, मोनोपोली बोलते हैं। मोनोपोली मतलब है अलोन टू सेल या सिंगल सेलर, है ना। ऐसा सेलर है जो ऐसा प्रोडक्ट बेच रहा है जिस प्रोडक्ट का कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट है ही नहीं। मतलब समझो अगर मेरी मोनोपोली है, मैं ऐसा प्रोडक्ट बेच रहा हूं, मेरे जैसा प्रोडक्ट किसी और का है ही नहीं ना, इसलिए तो मेरी मोनोपोली है। बोलते यहाँ पे सेलर जो है ऐसा प्रोडक्ट बेच रहा है जिसका कोई भी क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं है। बोलते हैं प्योर मोनोपोली कभी भी इन प्रैक्टिस, प्योर मोनोपोली कभी भी रियलिटी में देखने को मिलता ही नहीं है। क्यों? क्योंकि प्योर मोनोपोली होना ये कंपटीशन के खिलाफ होता है, ठीक है। इससे जो कंपटीशन खत्म हो जाता है। लेकिन गवर्नमेंट का अगर मोनोपोली हो तो वो चलता है, क्योंकि प्राइवेट पार्टिसिपेंट्स, प्राइवेट पार्टीज जब अपनी मोनोपोली बनाएंगे तो वो अपने प्रॉफिट कमा, ज़्यादा प्रॉफिट कमाने के बारे में सोचते हैं। पर गवर्नमेंट जब भी कोई काम करता है वो लोगों के वेलफेयर के लिए सोचता है, इसलिए गवर्नमेंट का मोनोपोली चलता है, पर प्राइवेट पार्टीज का मोनोपोली नहीं होना चाहिए। बोलते हैं इसीलिए प्योर मोनोपोली कभी भी देखने को मिलेगा नहीं। लेकिन क्या बताइए, लेकिन पब्लिक यूटिलिटीज़ मतलब ऐसी चीज़ें जो मास पब्लिक यूज़ करते हो, जैसे ट्रांसपोर्ट, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, जैसे इंडिया में रेलवेज में मोनोपोली है किसी गवर्नमेंट की, है ना, तो वहाँ पे मोनोपोली कभी कभार देखने को मिलता है। चलिए आगे देखेंगे नेक्स्ट। अब इसके हमें फीचर्स देखने हैं। पहला फीचर क्या है? ऑब्वियसली सिंगल सेलर होता है प्रोडक्ट का, है ना। बोलते पूरे इंडस्ट्री में एक ही फर्म है जो प्रोडक्शन, जो गुड्स या सर्विस बेच रहा है किसी पर्टिकुलर प्रकार का। मतलब कि बेटा जो पूरा इंडस्ट्री है वही फर्म है। अरे पूरे इंडस्ट्री में एक ही तो फर्म है, पूरे इंडस्ट्री में एक ही तो फर्म है बेटा।
यस नो, पूरे इंडस्ट्री में एक ही फर्म है, यस नो बताइए। तो जो फर्म है बेटा वही हमारा क्या है, इंडस्ट्री है, खत्म। तो बोले क्या, देखो क्या बोल रहे हैं, बोलते हैं there is no distinction between firm and industry, है ना। मतलब क्या है, there is absence of competition. अरे हमारे जैसा कोई दूसरा सेलर है ही नहीं ना मार्केट में, पूरा इंडस्ट्री में हम एक ही सेलर हैं, तो जो इंडस्ट्री है वही सेलर है, वही इंडिविजुअल सेलर है। मतलब आपके फर्म में और इंडस्ट्री में कोई फर्क नहीं बचता। कहाँ? मोनोपोली में। बच्चे यहाँ पे टिक क्या मारते हैं, यहाँ पे परफेक्ट कंपटीशन टिक मार देते, गलती से गड़बड़ हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बोलते हैं बैरियर टू एंट्री। जैसे परफेक्ट कंपटीशन में सब खुला खुला था, <laughs> सब ओपन ओपन था, मतलब क्या बताऊं, कभी भी कोई भी आ सकता है, कभी भी कोई भी जा सकता है। पर यहाँ पे क्या बताइए, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बैरियर टू एंट्री, मतलब क्या भैया, हाँ बोले कि मोनोपोली सेलर जो है किसी को आने भी नहीं देता आसानी से मार्केट में, और खुद तो छोड़ के जाएगा भी नहीं मार्केट, क्योंकि उसके तो मजे ही मजे, ज़्यादा प्रॉफिट कमा पा रहे हैं। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, फिर बात आती है बेटा, हाँ एक चीज़ याद रखेंगे कि मोनोपोली वाला जो है ना ये होता है प्राइस मेकर, लिख देंगे। मोनोपोली वाला क्या होता है, मोनोपोली वाला जो बेटा ये होता है प्राइस मेकर। मोनोपोली वाला क्या होता है गाइस, फास्ट, मोनोपोली वाला क्या होता है बेटा, मोनोपोली वाला प्राइस मेकर होता है। प्राइस मेकर होने का क्या मतलब है, है ना, प्राइस प्राइस मेकर होने का क्या मतलब है, प्राइस मेकर होने का मतलब होता है बेटा, प्राइस मेकर होने का मतलब ये होता है कि मोनोपोली वाला अपने मर्जी से जो प्राइस चाहे वो चार्ज कर सकता है। मतलब जनरली ये ट्राई करेगा ना कि ज़्यादा प्राइस चार्ज करे। बोलते हैं मोनोपोली वाले के पास ये पावर होता है to charge a price above marginal cost, मतलब कि ये जो है एवरेज रेवेन्यू मार्जिनल कॉस्ट से ज़्यादा होता है, यहाँ प्राइस ज़्यादा होता है मार्जिनल कॉस्ट से। मतलब क्या नहीं होता मोनोपोली में, क्या नहीं होता याद करो, अभी बताया था जब A R equal to M C होता है तो एलोकेटिव एफिशिएंसी होती है। तो एमसीक्यू आता है कि एलोकेटिव एफिशिएंसी क्यों नहीं होती, क्योंकि मतलब मोनोपोली में एलोकेटिव एफिशिएंसी क्यों नहीं होती, क्योंकि मोनोपोली वाला ज्यादा प्राइस चार्ज करता है मार्जिनल कॉस्ट से। अरे जब ये होगा तो एलोकेटिव एफिशिएंसी होंगी ना, पर ऐसा होता ही नहीं मोनोपोली में। और इसको बोलते हैं power to charge a price above marginal cost, इसे बोलते हैं बेटा मार्केट पावर होना। क्या बोलते हैं इसे? इसे बोलते हैं बेटा मार्केट पावर होना। चलिए तो लिखेंगे यहाँ पे क्या है बताओ, इसे क्या बोलते हैं बेटा, इसे बोलते हैं मार्केट पावर होना।
समझ रहे बात मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ बताइए प्लीज, यस नो, पक्का, राइट। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, अगली बात आती है बेटा, नेक्स्ट ध्यान देंगे, नेक्स्ट बात देखेंगे बेटा। नेक्स्ट बात आता है आपका कि यहाँ पे कोई भी क्लोज सब्सटीट्यूट्स नहीं होते, यहाँ पे कोई भी बेटा क्लोज सब्सटीट्यूट्स नहीं होते बोल रहे हैं। बोलते हैं monopoly firm has control over market supply, ये खुद ही पूरे मार्केट सप्लाई को कंट्रोल करते हैं। ये ऐसा प्रोडक्ट बेचता है जिसका कोई क्लोज सब्सटीट्यूट नहीं होता। अब एमसीक्यू आता है कि मोनोपोली में क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कितना होता है। बोलते हैं अगर मैंने मेरे प्राइस को बढ़ाया, या समझो किसी मैंने मेरे प्राइस को बढ़ाया तो दूसरे प्रोडक्ट के डिमांड पे क्या असर पड़ेगा? अरे हमारे प्रोडक्ट में और दूसरे प्रोडक्ट के में कोई रिलेशन ही नहीं है। या उल्टा देखो, अगर हमारे मतलब मार्केट में कोई दूसरा कॉम्पिटिटर है या दूसरा कोई सेलर है, कॉम्पिटिटर नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ पे एक ही सेलर है, कोई दूसरा सेलर है वो किसी प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ाया, उससे हमारे डिमांड पे क्या असर पड़ेगा? अरे हमारे जैसा प्रोडक्ट किसी और का है ही नहीं ना, तो कोई दूसरे प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ भी गया तो हमारे प्रोडक्ट की डिमांड पे कोई असर नहीं पड़ता। तो क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड होता है जीरो और वेरी स्मॉल। लिखिए एमसीक्यू आता है तो लिखो वहां पे जीरो और वेरी स्मॉल, है ना। वेरी स्मॉल मतलब एकदम इनसिग्निफिकेंट इफेक्ट पड़ सकता है, पर जनरली तो कोई असर नहीं पड़ता। बाकी प्रोडक्ट्स के प्राइस अगर बढ़ भी जाए ना या कम भी हो जाए, हमारे प्रोडक्ट के डिमांड पे असर नहीं पड़ता। लेकिन यहाँ पे प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड होता है बेटा लेस देन वन, याद रखेंगे। लेस देन वन मतलब यहाँ पे रिलेटिवली इन इलास्टिक डिमांड होती है। कैसी होती है? रिलेटिवली इन इलास्टिक डिमांड होती है। कहाँ पे? मोनोपोली में, है ना। देखो आप आप सिंगल सेलर है प्रोडक्ट के, आप अपने मन मर्जी से प्राइस को ज़्यादा रख रहे हैं, इसका ये मतलब थोड़ी ना है कि लोग फिर भी पागलों जैसा लेते जाएंगे। अगर आप प्राइस को बढ़ाएंगे तो क्वांटिटी डिमांडेड कम होगा, थोड़ा सा ही कम होगा पर कम तो होगा, समझे। तो यहाँ पे इन इलास्टिक डिमांड है, मतलब कि स्टीपर डाउनवर्ड स्लोपिंग डिमांड कर्व होता है। अगर बेटा ये इलास्टिक होता तो, तो वहाँ पे फ्लैटर होता डाउनवर्ड स्लोपिंग डिमांड कर्व। यहाँ पे चूंकि इन इलास्टिक डिमांड है इसलिए steeper downward sloping demand curve होता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे। ये सब एमसीक्यू आते हैं बेटा, ये सारी चीजें एमसीक्यू है, सब एमसीक्यू है ये। नेक्स्ट बोलते हैं मोनोपोलिस्ट के रेवेन्यू कर्व देखेंगे। बोलते हैं मोनोपोली में एवरेज रेवेन्यू मार्जिनल रेवेन्यू दोनों ही क्या होते हैं? दोनों ही बेटा आपके नेगेटिवली स्लोप्ड या डाउनवर्ड स्लोपिंग, डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व्स होते हैं। मोनोपोली में क्या बताइए? मोनोपोली में average revenue and marginal revenue दोनों ही क्या होते हैं बताइए? दोनों ही डाउनवर्ड स्लोपिंग होते हैं। याद आ रहा है मैंने आपको बताया था इम्परफेक्ट कंपटीशन में आपका डिमांड कर्व या एवरेज रेवेन्यू कर्व जो है वो डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है। मतलब इसका मतलब क्या है? मतलब कि अगर ज़्यादा क्वांटिटी बेचनी है तो प्राइस को कम करना ही पड़ेगा, और जब हमारी प्राइसेस कम होती है तो पीछे के भी यूनिट्स पे कम होती है। याद आ रहा है? Price reduction applies to all units, unit one में बताया था।
तो इसलिए मार्जिनल रेवेन्यू याद रखेंगे, हमारा जो मार्जिनल रेवेन्यू होता है ना वो ज़्यादा तेज़ी से गिरता है एवरेज रेवेन्यू से, इसलिए मार्जिनल रेवेन्यू हमेशा एवरेज रेवेन्यू से कम होता है। कहाँ? इम्परफेक्ट कंपटीशन में, एंड इसमें मोनोपोली में हमेशा कम होता है। कहाँ पे? पर कहाँ पे? मोनोपोली में। पर परफेक्ट कंपटीशन में ये दोनों इक्वल होते हैं, ठीक है, ओके। आगे अब मुझे बताओ यहाँ पे स्टीपनेस किसकी ज़्यादा है? अच्छा, स्टीपनेस ज़्यादा होने का मतलब क्या होता है? देखो, अगर स्लोप का वैल्यू ज़्यादा, स्लोप का वैल्यू ज़्यादा मतलब कि स्टीपनेस ज़्यादा है। अच्छा सर, स्टीपनेस का मतलब क्या है? देखो, अगर बेटा मैं आपको इस पे बिठा दूं ऐसा, समझो ये घसर पट्टी है, क्या है ये? समझो ये घसर पट्टी, घसर पट्टी क्या है बताओ? ये घसर पट्टी है, ठीक है, मतलब वो नहीं कहा स्लाइड बचपन में बैठते थे। तो मैंने अगर आपको ये वाले घसर पट्टी में बिठाया और फिर मैंने आपको ये वाले घसर पट्टी में बिठाया, कहाँ पे डर ज़्यादा लगेगा? आपको इसमें डर ज़्यादा लगेगा या आपको इसमें डर ज़्यादा लगेगा? डर कहाँ ज़्यादा लगेगा बताओ? घसर पट्टी। कौन से घसर पट्टी? एवरेज रेवेन्यू वाले घसर पट्टी में डर ज़्यादा लगेगा कि मार्जिनल रेवेन्यू वाले में डर ज़्यादा लगेगा? सोच के देखो, दिमाग लगाओ थोड़ा सा। सर अगर यहाँ पे बिठाओगे ना घप्प से नीचे आ जाएंगे, और यहाँ पे बिठाओगे तो धीरे धीरे हौले हौले नीचे आ रहे, पर यहाँ पे बैठे ना घप से नीचे, मतलब क्या बताओ? मतलब कि बेटा किसका स्लोप ज़्यादा होगा, इसका कि इसका? मार्जिनल रेवेन्यू का स्लोप ज़्यादा होता है एवरेज रेवेन्यू से, समझे? ऐसा सोचना है, ओके। तो स्लोप ऑफ, इसमें ना रिलेशनशिप है, बोलते हैं slope of marginal revenue is two into slope of average revenue. ये एमसीक्यू आता है भैया, तो घसर पट्टी से याद रखेंगे, ठीक है ना, घसर पट्टी से याद रखेंगे। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट आगे फिर बात आती है, बोलते हैं ये मार्जिनल रेवेन्यू जो है ना, ये ये एग्जैक्टली ये मार्जिनल रेवेन्यू कर्व जो है ना वो एग्जैक्टली क्या करता है, ये एवरेज रेवेन्यू के पॉइंट को और ओरिजिन को एग्जैक्टली दो इक्वल हिस्सों में बांटता है। अब ऐसा मोनोपोली में होता है, अभी हम इसके डेरिवेशन में नहीं जा सकते, ओके, बस याद रखेंगे। बोलते हैं marginal revenue curve lies half way between average revenue and Y axis, it cuts the horizontal line between Y axis and average revenue into two equal parts. ये सब एमसीक्यू आते हैं, ठीक है, जिसको नहीं पता कोई बात नहीं बेटा, अब लिख लो आप। बोलते हैं एवरेज रेवेन्यू क्या कभी जीरो हो सकता है क्या? बोलते हैं प्राइस जीरो होगा मोनोपोली में, सोच के देखो प्राइस कभी जीरो हो सकता है क्या? काय को फुगड़े में बेचेगा वो? बोलते हैं average revenue can not be zero, याद रखेंगे। लेकिन मार्जिनल रेवेन्यू जो है, मार्जिनल रेवेन्यू देखो, जो मार्जिनल रेवेन्यू है आपका वो आपका पॉजिटिव भी हो सकता है।
वो आपका पॉजिटिव भी हो सकता है, वो ज़ीरो भी हो सकता है और वो नेगेटिव भी हो सकता है। तो आपका marginal revenue can be zero और इवन नेगेटिव, ठीक है, ये याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। नेक्स्ट अगली बात आती है बेटा कि मोनोपोली जो है ना ये दो प्रकार की होती है। मोनोपोली जो है ये दो प्रकार की होती है। एक होती है बेटा आपकी सिंपल मोनोपोली। सिंपल मोनोपोली वाला क्या करता है, उसका जो प्रोडक्ट है ना, जो वो प्रोडक्ट बेच रहा है वो प्रोडक्ट का सेम प्राइस चार्ज करता है। सेम के लिए ये लोग शब्द यूज करते हैं यूनिफॉर्म। सेम के लिए बेटा ये शब्द यूज करते हैं यूनिफॉर्म। बोलते हैं ऐसा मोनोपोली वाला जो यूनिफॉर्म प्राइस है चार्ज करता है सारे बायर्स से, वो होता है सिंपल मोनोपोली। क्या होता है बताइए? सिंपल मोनोपोली, करेक्ट। तो जैसे इंडियन रेलवे वाले थर्ड टायर पैसेंजर्स को सेम फेयर चार्ज कर रहे हैं, ठीक है। अब वैसे इसके एग्जाम्पल में नहीं आता है, पर ये याद रखेंगे, जब एक मोनोपोली वाला अपने प्रोडक्ट का सेम प्राइस चार्ज करता है सारे कस्टमर से, सिंपल मोनोपोली। आगे देन ये क्या है सर? ये है बेटा आपका डिस्क्रिमिनेटिंग मोनोपोली। दूसरा बोलते हैं डिस्क्रिमिनेटिंग मोनोपोली क्या करता है कि ये जो है ये डिफरेंट प्राइसेस चार्ज करता है। ये क्या करता है? ये डिफरेंट प्राइसेस चार्ज करता है। किससे? बोलते हैं ये अलग अलग प्राइस चार्ज करता है अलग अलग कंज्यूमर से या अलग अलग यूजेस के लिए, मतलब कि आपके यूज के ऊपर। जैसे इलेक्ट्रिसिटी में होता है बेटा, जैसे इलेक्ट्रिसिटी में होता है, आपको पता है कि घर पे अगर आपने पाँच यूनिट इलेक्ट्रिसिटी यूज़ की और अगर आपने आपके दुकान में पाँच यूनिट इलेक्ट्रिसिटी यूज़ की तो दुकान का बिल ज़्यादा आता है। कमर्शियल पर्पस, रेसिडेंशियल पर्पस, समझे कि यूज के हिसाब से प्राइसेस बदल रहे हैं। ये होता है डिस्क्रिमिनेटिंग मोनोपोली। झेपिस की नहीं झेपिस बताओ। आगे फिर आता है एट डिफरेंट प्लेसेस, अलग अलग जगह पे आप सेम प्रोडक्ट के लिए अलग अलग प्राइस चार्ज कर रहे हो, क्या होता है? डिस्क्रिमिनेटिंग मोनोपोली। ये एमसीक्यू आया हुआ है कि डिस्क्रिमिनेटिंग मोनोपोली वाला अलग अलग प्राइस चार्ज करता है to different consumer for different uses at different places, या option D all of the above. क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे बताइए जल्दी? ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। अब अब एक सवाल आता है यहाँ पे, आप जहाँ पे आपको जगह दिख रही है, जैसे यहाँ पे जगह दिख रही है मुझे, आप स्टिकी नोट लगा सकते हैं। एक सवाल आता है बेटा, आपके ना बुक में एक पॉइंट दिया है, हाउ डज मोनोपोली अराइज। मैंने वो पॉइंट डाला नहीं हमारे रिवीजन में क्योंकि वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। हाउ डू मोनोपोलीज अराइज, ठीक है ना, एक ऐसा पॉइंट आता है। इसके अंदर एक एक ऐसा पॉइंट आता है बेटा, एक कॉन्सेप्ट होता है बेटा नेचुरल मोनोपोली। इसका कॉन्सेप्ट होता है, बस इतना आप लिख दो कि नेचुरल मोनोपोली कैसे अराइज होती है। नेचुरल मोनोपोली कैसे अराइज होती है? पता है नेचुरल मोनोपोली अराइज होती है बेटा जब किसी ऑर्गेनाइजेशन के पास very large economies of scale का फायदा हो।
सर मतलब मतलब कि बेटा एक ऑर्गेनाइजेशन है, वो पर्टिकुलर प्रोडक्ट बना रहा था, इतने लार्ज स्केल में प्रोडक्ट बना रहा है, इतने सालों से बना रहा है कि उसका एवरेज कॉस्ट इतना ज़्यादा कम हो चुका है कि वो एकदम कम से कम प्राइस में भी प्रोडक्ट को बेच सकता है। अब जैसे ही कोई नया कॉम्पिटिटर आता है ना मार्केट में प्रोडक्ट को बेचने के लिए, वो व्यक्ति क्या करेगा, अपने प्रोडक्ट का प्राइस और कम कर देगा, वो कॉम्पिटिटर्स को मार्केट में रहने ही नहीं देगा। तो अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन के पास इकोनॉमीज ऑफ स्केल का फ़ायदा है, मतलब इतना लार्ज स्केल प्रोडक्शन कर रहा है कि एवरेज कॉस्ट इतना कम हो चुका है कि उससे कोई और कॉम्पीट कर ही नहीं पाता, नेचुरली उसकी मोनोपोली क्रिएट हो जाती है फिर। तो इस पे एमसीक्यू आया था, ठीक है ना, याद रखेंगे इस चीज़ को। आगे आएंगे नेक्स्ट वापस, ठीक है, अगला देखेंगे। अगली बात बोलते हैं कि मोनोपोली वाला शॉर्ट रन में इक्विलिब्रियम में कब आएगा। अच्छा मुझे बताओ, क्या मुझे मोनोपोली में देखने की जरूरत है क्या? इंडिविजुअल फर्म, इंडिविजुअल इंडस्ट्री, अरे भैया इंडस्ट्री और फर्म तो सेम ही होता ना, तो मोनोपोली में ये करते ही नहीं टाइम पास अपन। अरे मोनोपोली में जो फर्म है वही इंडस्ट्री है, तो क्या अलग अलग लिखूंगा क्या? अच्छा मतलब कि अगर मैं मोनोपोली का शॉर्ट रन का फर्म का देख रहा हूं ना इक्विलिब्रियम, तो उसी में इंडस्ट्री भी आ गया <laughs> क्योंकि उसमें फर्म और इंडस्ट्री सेम है। समझा बात क्या रहा हूँ? इसलिए लिखते नहीं, क्या बोलते equilibrium of monopoly short run, equilibrium of monopoly long run, क्योंकि फर्म और इंडस्ट्री सेम है ना। अच्छा कंडीशन क्या है शॉर्ट रन की, चेक करो, सेम कंडीशन। पहला कंडीशन है फर्स्ट ऑर्डर कंडीशन, क्या है? एमआर आपके एमसी से इक्वल होना चाहिए। दूसरा कंडीशन क्या है भैया कि MC should cut MR from नीचू, नीचू, MC should cut MR from नीचू, खत्म हो गया बात। अब अगला सवाल, क्या मोनोपोली वाले को लॉसेस हो सकते हैं क्या शॉर्ट रन में? आंसर क्या है? यस, बिल्कुल हो सकते हैं। अगर एवरेज रेवेन्यू एवरेज कॉस्ट से कम हो तो क्या मुझे, अब एम आपको सवाल क्या पूछेगा, मोनोपोली वाले को शॉर्ट रन में लॉस हो रहा है तो क्या बंद कर देगा बिजनेस? क्या बिजनेस बंद कर देगा? बोलते नहीं। बोलते हैं क्या हमें फर्म को शट डाउन कर देना चाहिए? आंसर है इट डिपेंड्स। बोलते हैं अगर एवरेज रेवेन्यू इतना गिरा हुआ है कि आपका एवरेज वेरिएबल कॉस्ट भी रिकवर नहीं कर पा रहा तो फिर शट डाउन कर दो, है ना। क्योंकि शट डाउन कब होता है? शट डाउन तो इसमें होता है ना, हमने पढ़ा है यूनिट वन में बिहेवियरल प्रिंसिपल। तो अगर एवरेज रेवेन्यू एवरेज कॉस्ट से कम है तो लॉस तो हो जाएगा, लेकिन शट डाउन कब करेंगे? जब एवरेज वेरिएबल कॉस्ट से भी कम हो जाए एवरेज रेवेन्यू। ठीक है, बात समझ में आ रही? ओके, आगे इसमें मैं अभी न्यूमेरिकल एग्जाम्पल नहीं ले रहा हूँ, बस इतना याद रखें। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट। फिर आता है कि मोनोपोली वाले का लॉन्ग रन में इक्विलिब्रियम कब आता है। अच्छा बोलते देखो क्या होता है कि चूंकि यहाँ पे कंपटीशन नहीं है, चूंकि यहाँ पे कंपटीशन नहीं है, अब देखो एक बात को समझो बेटा, जब कंपटीशन होता है ना तब हमारे अंदर एक आग दौड़ती है, कि यार बाकी लोग मुझसे आगे निकल जाएंगे, मुझे भी करना पड़ेगा, मुझे भी पढ़ाई करनी पड़ेगी। आप समझ पा रहे हो? जब कंपटीशन होता है किसी चीज़ में तो सब लोगों के अंदर एक इंटरनल मोटिवेशन होता है कि हमको कुछ ना कुछ अच्छा करना ही पड़ेगा, तभी तो बाकियों से आगे रह पाएंगे। लेकिन अगर कंपटीशन है ही नहीं तो टेंशन काय को लेने का। सही बोलता है, सही बोलता है, बस बोलते हैं मोनोपोली वाले के केस में कंपटीशन है ही नहीं तो मैं काय को minimum point of long run average cost पे प्रोडक्शन करूं। अरे अरे वो तो इनको ज़रूरत थी, वो तो इन लोगों को ज़रूरत थी, क्योंकि कंपटीशन ही इतना है, सबको minimum point of average cost पे प्रोडक्शन करना पड़ता। अरे जब हमारे केस मोनोपोली में कंपटीशन है ही नहीं तो मैं काय को ऑप्टिमम लेवल पे प्रोडक्शन करूं? मेरा जितना भी एवरेज कॉस्ट आए आन दो, मैं तो ज़्यादा प्राइस चार्ज कर सकता ना, मैं काय को टेंशन लूं। बोलते हैं मोनोपोलिस्ट नीड नॉट, जरूरत ही नहीं है ऑप्टिमम लेवल पे प्रोडक्शन करने की, जरूरत ही नहीं है minimum point of long run average cost पे प्रोडक्शन करने की। बोलते हैं ये जो है सब ऑप्टिमम लेवल पे भी प्रोडक्शन कर सकता है, मतलब ऐसा लेवल जहां पे long run average cost minimum नहीं है ना, चलता, तुम प्रोडक्शन करो ना यार, काय को टेंशन ले रहे, ऐसा बोलते हैं। Need not reach minimum of long run average cost, he can stop at any point on LAC where his profit are maximum. बोले ये क्या बोलेंगे भैया, देखो मेरा प्रॉफिट मैक्सिमम कहाँ हो रहा है ये बताओ, वो मिनिमम पॉइंट पे नहीं हो रहा क्या एवरेज कॉस्ट, छोड़ो ना यार उसको, प्रॉफिट कहाँ मैक्सिमम हो रहा है ये बताओ। अच्छा हाँ बस चलो प्रोडक्शन करो। भले ही बोले, भले ही हमारा एवरेज कॉस्ट का मिनिमम पॉइंट ये है, हमारा प्रॉफिट कहाँ मैक्सिमम हो रहा, हमारा प्रॉफिट मैक्सिमम हो रहा है M R equal to M C, इस पॉइंट पे मैक्सिमम हो रहा, ओके तो इसके हिसाब से प्रोडक्शन करेंगे। भले ही इस लेवल पे, भले ही इस लेवल पे एवरेज कॉस्ट हमारा थोड़ा ज़्यादा है तो होन दो ना, क्या फर्क पड़ रहा है। बोलते हैं मोनोपोलिस्ट विल, विल क्या बताइए, अगर उसको लॉसेस होते हैं लॉन्ग रन में, याद रखेंगे मोनोपोलिस्ट वाले को जरूरी नहीं कि हमेशा प्रॉफिट हो, अगर इसे लॉसेस होंगे लॉन्ग रन में तो कंटिन्यू नहीं करेगा। फिर बोलते हैं मोनोपोली वाला continue to make pure profits, इसे प्योर प्रॉफिट मिलता है। प्योर प्रॉफिट का मतलब क्या है कि पूरे पूरे मार्केट में जितना प्रॉफिट कमा सकते थे पूरा एक ही व्यक्ति को मिलता। क्यों? क्योंकि किसी और को आने नहीं देता ना वो अंदर। अच्छा समझ रहे बात? हाँ, जैसे कि बेटा देवांश ने देवांश ने अपनी दोस्त पिंकी को बोला कि मेरा पूरा दिल तेरे लिए है, जन्नत सजाई मैंने तेरे लिए, ऐसा समझ रहे हो बात? हाँ, बोलते हैं पूरा दिल पिंकी तेरे लिए है।
ऐसा क्यों बोले? पूरा कैसे? बोलते हैं मैं किसी को दिल में आने ही नहीं देता ना किसी और को, इसलिए पूरा तेरे लिए है। वैसे ही बोलते हैं मार्केट का पूरा प्रॉफिट, मार्केट का पूरा प्रॉफिट एक ही मोनोपोली वाले को मिलता। क्यों? क्योंकि बाहर वालों की एंट्री हमने ब्लॉक करके रखी ना, due to blocked entry. MCQ आता है कि मोनोपोली वाला प्योर प्रॉफिट क्यों कमा पाता है? ब्लॉक्ड एंट्री के वजह से। जेपीस की नहीं जेपीस बताओ, आगे देखेंगे नेक्स्ट, फिर आगे देखेंगे नेक्स्ट। हाँ पर बेटा ये सब यहीं पे करना, ये सच में मत बोलना जाके, वरना तुम्हार तुमको ब्लॉक कर देंगे वो, ठीक है ना, बात समझ पा रहे हो? चलो आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, अगली बात जल्दी करो फास्ट, बस तीन चार पेज बचे, फास्ट चलो जल्दी करेंगे अब। नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट आता है बेटा प्राइस डिस्क्रिमिनेशन। अब अब क्या हुआ सुनो बात ध्यान से, अब क्या हुआ, अब क्या हुआ बताओ। अब जो है ना, हाँ अब जो बेटा संजू और काव्या, ठीक है, क्या हुआ बेटा कि संजू जो है ना, संजू संजू जो है ये रहता है, संजू जो है समझो ये रहता है नागपुर में, और काव्या जो है ना बेटा, काव्या समझो ये रहती है दिल्ली में, ठीक है। अब क्या हुआ कि मैंने ना मेरी बुक बनाई, मैंने मेरी बुक बनाई सुपर चार्ट बुक, है ना, इंडिया भर से ऑर्डर आना चालू हो गया इसके लिए, हमारी रिवीजन बुक है economics बीसीके की। अब क्या हुआ, इसको ऑर्डर किया, इसको ऑर्डर किया संजू ने और काव्या ने, दोनों ने, ठीक है। अब इसकी प्राइस है समझो, इसकी प्राइस है समझो कितनी बताओ, इसकी प्राइस है टू नाइन्टी नाइन, ठीक है, ओके। अब क्या हुआ कि जब संजू ने ऑर्डर किया ना, मैंने बोला यार कि मैं भी नागपुर में हूँ, मैं भी नागपुर में ही हूँ, संजू भी नागपुर में ही है, तो क्या संजू को फिर मुझे कुरियर के चार्ज उतना लगेगा नहीं? तो मैंने संजू से ना टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ ही चार्ज किए ये बुक के लिए। लेकिन काव्या दिल्ली में रहती है, अब दिल्ली में बुक को भिजवाने का भी तो पैसा लगेगा ना, दिल्ली में बुक को भिजवाने को भी पैसा लगेगा, समझो लग रहे एट्टी रुपीज़। तो मैंने काव्या को बोला कि काव्या यार आपको जो है ना थ्री सेवेंटी नाइन में मिलेंगी बुक, क्योंकि कुरियर चार्ज लग रहा है। मतलब कि सेम प्रोडक्ट के लिए हम अलग अलग प्राइस चार्ज कर रहे हैं अलग अलग कस्टमर को। क्या ये प्राइस डिस्क्रिमिनेशन होता है, यस और नो? क्या ये प्राइस डिस्क्रिमिनेशन होता है बताओ फास्ट, यस और नो? हम सेम प्रोडक्ट का अलग अलग प्राइस चार्ज कर रहे हैं अलग अलग लोगों से, क्या है प्राइस डिस्क्रिमिनेशन है? इसका आंसर है नहीं, नहीं, नहीं। मैंने पूछा चांद, नहीं नहीं, चलो आप वापस। हाँ, क्या आंसर नहीं, ये प्राइस डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता। हमने अलग अलग प्राइस चार्ज क्यों किया? कॉस्ट के वजह से। अरे चूंकि हमारे कॉस्ट के डिफरेंसेस आ रहे थे, इसलिए हमने डिफरेंट प्राइसेस चार्ज की।
झेपिस क्या? इसको प्राइस डिस्क्रिमिनेशन नहीं बोलते। हाँ सर, फिर बोलते प्राइस डिस्क्रिमिनेशन का मतलब क्या है? बोलते हैं it is when producers when producer sells specific good और सर्विस, है ना, जी जी ऑब्लिक एस मतलब गुड और सर्विस, है ना, गुड्स और services to different buyers at two or more different prices for reasons not associated with, for reasons not, for reasons not associated with differences in cost. Cost के डिफरेंस के वजह से अलग प्राइस चार्ज कर रहे हो, ये नहीं होता है प्राइस डिस्क्रिमिनेशन। बोलते हैं कॉस्ट के अलावा हम अलग अलग प्राइस चार्ज कर रहे हैं for reason not associated with difference in cost. बोलते हैं प्राइस डिस्क्रिमिनेशन जो है मोनोपोली वाला कर सकता है। क्यों करता है ये? ताकि वो ज़्यादा प्रॉफिट कमा सके, एबनॉर्मल प्रॉफिट कमा सके। लेकिन प्राइस डिस्क्रिमिनेशन कहाँ नहीं हो सकता, एमसीक्यू आता है। बोलते हैं परफेक्ट कंपटीशन में तो ये हो ही नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि परफेक्ट कंपटीशन में, क्योंकि परफेक्ट कंपटीशन में तो जो मार्केट में प्राइस चल रही है वो अपनानी ही पड़ती है। समझे क्या बात? तो सर फिर ये होता कब है सर, हमको ये तो बताओ ये होता कब है? बोलते देखो, जब हम हमारे मार्केट को समझो मैंने दो सब मार्केट में डिवाइड कर दिया, मैंने बोला सब मार्केट ए और सब मार्केट बी, ठीक है। तो मैं एक मोनोपोली सेलर हूँ समझो, मैंने मेरे मार्केट को दो सब मार्केट में डिवाइड कर दिया, ठीक है, दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। अब मैंने क्या बोला कि मार्केट ए जो है ना, यहाँ पे अमीर लोग रहते हैं आपके जैसे, और सब मार्केट बी में मेरे जैसे लोग रहते हैं, हैं बताओ। <laughs> ठीक है, तो अब क्या हुआ, बोलते हैं जनरली जो रिच लोग होते हैं ना, जनरली बेटा जो रिच लोग होते हैं वो क्या करते हैं, जो रिच लोग होते हैं ना बेटा वो क्या करते हैं बताइए? रिच लोग जो होते हैं ये इनका जो डिमांड है ना वो इन इलास्टिक होता है। इन इलास्टिक डिमांड का मतलब क्या होता है बताओ? इन इलास्टिक डिमांड का मतलब क्या होता है कि भले ही प्राइस बढ़ जाए ना फिर भी डिमांड कम नहीं करेंगे। और जो पुअर लोग होते हैं ना बेटा, इनका इलास्टिक डिमांड होता है। इलास्टिक डिमांड का मतलब क्या होता है कि जैसे ही प्राइस बढ़ेगा ना वो खरीदना बंद कर देते हैं या तो कम खरीदेंगे, एकदम से डिमांड कम कर देते हैं। मतलब कि अगर हम हमारे प्रोडक्ट को हम हमारे प्रोडक्ट को अलग अलग प्राइस में बेच रहे हैं, इसके वजह से कि दो अलग सब मार्केट में इलास्टिसिटी अलग अलग है, इसे प्राइस डिस्क्रिमिनेशन बोलते हैं। अब हम क्या बोलते हैं, जहां पे इन इलास्टिक डिमांड है ना वहां पे आपके प्रोडक्ट का प्राइस ज़्यादा चार्ज करो, क्योंकि इन लोगों को तो फर्क पड़ता ही नहीं प्राइस से।
तो ज़्यादा प्राइस चार्ज करो सेम प्रोडक्ट का। और ये जो पुअर लोग जो है ना, मतलब जहाँ जिस मार्केट में इलास्टिक डिमांड है लोगों की, वहाँ पे प्राइस आप कम चार्ज करो, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा प्राइस चार्ज करोगे तो ये लोग खरीदेंगे नहीं ना। तो ये होता है प्राइस डिस्क्रिमिनेशन, जब इलास्टिसिटी के डिफरेंसेस के वजह से हम अलग प्राइस चार्ज कर रहे हैं। समझे बात? अब इधर आइए, अब इधर आइए आगे बोलते हैं, देखो पहली बात बोलते हैं कि ये अब इस पे सवाल आता है, हाँ, कंडीशंस फॉर प्राइस डिस्क्रिमिनेशन। बोलते हैं कब कब प्राइस डिस्क्रिमिनेशन हम कर सकते हैं। पहला पॉइंट बोलते हैं, पहला पॉइंट ये है बेटा कि सेलर का कुछ ना कुछ कंट्रोल होना चाहिए, हमारे सेलर का कुछ ना कुछ कंट्रोल होना चाहिए सप्लाई पे। अरे हम जब सप्लाई को कंट्रोल कर पाएंगे तभी तो हम डिसाइड करेंगे ना कि इस मार्केट में कितना कितने का बेचना है, इधर कितने का बेचना है। प्राइस सेट करने का पावर होना चाहिए सेलर के पास। अब परफेक्ट कंपटीशन में ये पावर होता ही नहीं, इसलिए परफेक्ट कंपटीशन में प्राइस डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते। आगे बोलता है seller should be able to divide his market into two और मोर सब मार्केट। हम हमारे मार्केट को दो या दो से ज़्यादा सब मार्केट में डिवाइड कर पाने चाहिए, तभी तो अलग अलग मार्केट में अलग अलग प्राइस चार्ज करेंगे। ये झेपा क्या क्या बोलना चाह रहा हूँ बताइए। हाँ, वरना अगर हम मार्केट को डिवाइड ही नहीं कर सकते, सेम मार्केट में अलग अलग प्राइस चार्ज करें ना, कस्टमर आके दनादन फटके लगाएंगे, बोलेंगे भैया आपने अभी तो उसको सस्ते में दिया, मेरे को क्यों ज़्यादा प्राइस आप चार्ज कर रहे हो। समझेंगे बात? आगे नेक्स्ट बोलते हैं price elasticity of product should be, है ना, price elasticity of product should be क्या बताए, should be different in different sub market. बोलते हैं price elasticity of product should be क्या, different in different sub market, है ना। अगर ऐसा है तो ही प्राइस डिस्क्रिमिनेशन कर पाओगे। और फिर क्या बोलते हैं, जहां पे इन इलास्टिक डिमांड है वहां पे क्या करूं, जिस मार्केट में इन इलास्टिक डिमांड है क्या करूं वहां पे, वहां पे ज्यादा प्राइस चार्ज करूं। जिस मार्केट में इलास्टिक डिमांड है क्या करूं, वहां पे कम प्राइस चार्ज करूं। और बेटा कुछ लोग बड़े ही शाइने होते हैं, कुछ लोग बड़े ही शाइने होते हैं। यहाँ पे बेटा ऋतिक ने क्या किया देखना, हाँ ऋतिक ने क्या किया, ऋतिक को पता चल गया कि सेम प्रोडक्ट है, यहाँ पे सस्ता यहाँ पे महंगा। ऋतिक क्या करेगा, यहाँ पे जाके खरीदेगा प्रोडक्ट को, यहाँ पे जाके खरीदेगा प्रोडक्ट को और इसको जाके यहाँ पे वही बेचना चालू कर देगा। इसको बोलते हैं आर्बिट्राज करना। जब सेम प्रोडक्ट का प्राइस एक मार्केट में कम होता है और दूसरे में ज़्यादा होता है, तो जहाँ पे सस्ता है वहाँ पे खरीदो, जहाँ पे महंगा है वहाँ पे बेच डालो। तो ऋतिक को तो बैठे बैठे प्रॉफिट हो जाएगा। बोले ऐसा नहीं होना चाहिए, जो बायर होते हैं वो लो प्राइस मार्केट के बायर हाई प्राइस मार्केट वाले बायर से उनका मिलन नहीं होना चाहिए। ऐसा बोलते हैं मार्केट आर्बिट्राज नहीं होना चाहिए। देखो, it should not be possible for buyers of low priced market to resell the buyers of high priced market. ठीक है, मतलब मार्केट आर्बिट्राज नहीं होना चाहिए। जब ये चारों कंडीशन पूरी होंगी तो ही प्राइस डिस्क्रिमिनेशन हो पाएगा। इस पे बहुत सारे एमसीक्यूज आते हैं।
नेक्स्ट फिर बात आती है बेटा डिग्रीज ऑफ प्राइस डिस्क्रिमिनेशन। क्या बताए, डिग्रीज ऑफ प्राइस डिस्क्रिमिनेशन बोलते हैं क्या है, पहले देखो बोलते हैं कि अलग अलग डिग्री होती है प्राइस प्राइस डिस्क्रिमिनेशन की। ये किसने दिया था, ये कॉन्सेप्ट बेटा दिया था professor A C Pigou, professor A C Pigou ने ये वाला दिया था, ठीक है। अब ध्यान देंगे, अब ध्यान देंगे, तो बोलते हैं पहला पहला होता है बेटा first degree of price discrimination. जब हम कस्टमर वाइज अलग अलग प्राइस चार्ज करते हैं, हम individual individual customer consumer wise अलग अलग प्राइस चार्ज कर रहे हैं। बोलते हैं जनरली फर्स्ट डिग्री में क्या करता है ना सेलर, वो चाहता है कि हम सामने वाले का कंज्यूमर सरप्लस कैसे पूरा का पूरा खत्म कर डालें। तो हम यहाँ पे ट्राई करते तो एक्सट्रैक्ट एंटायर कंज्यूमर सरप्लस। आपको एमसीक्यू आता है, आपको ये पॉइंट लिखा होगा, बोलेगा कौन से डिग्री ऑफ प्राइस डिस्क्रिमिनेशन में ये होता है, फर्स्ट डिग्री में, याद रखेंगे, है ना। तो जैसे डॉक्टर कर सकता है, अमीर पेशेंट होगा तो ज़्यादा प्राइस चार्ज करेगा, ज़्यादा फीस चार्ज करेगा, अगर गरीब पेशेंट होगा तो कम फीस चार्ज करेगा। लॉयर, कंसल्टेंट, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, अगर क्लाइंट हमारा, अगर हमारा क्लाइंट क्या बताइए, हमारा फुकट दोस्त है, क्या बताइए, फुकटबाज है, तो उससे फिर हम फीस नहीं लेंगे। पर अगर हमारा क्लाइंट क्या बताइए, हाँ अमीर है, तो उससे फिर ज़्यादा फीस लेंगे हमारे काम की, ऐसा। तो कस्टमर वाइज, क्लाइंट वाइज हम अलग अलग प्राइस चार्ज कर रहे हैं, फर्स्ट डिग्री। नेक्स्ट आता है बेटा सेकेंड डिग्री। नेक्स्ट क्या होता है बताइए, second degree of price discrimination. बोलते हैं क्या आपको पता है कि अगर आप एक साबुन की टिकिया खरीदते हैं तो बी, तो समझो पचास रुपए की, लेकिन अगर तीन साबुन की टिकिया एक साथ खरीदोगे तो आपको क्या बताइए क्वांटिटी डिस्काउंट मिलता। वैसे एक साबुन की टिकिया पचास रुपए, मतलब तीन टिकिया कितनी की हो गई, डेढ़ सौ रुपए की। पर अगर तीन टिकियों का आपने वो लिया कॉम्बिनेशन तो एक सौ बीस में आ जाता है। ऐसा होता है। बोलता है larger quantities are available at lower unit prices, इसे बोलते हैं second degree of price discrimination. हम क्वांटिटी वाइज क्या कर रहे हैं, क्वांटिटी वाइज जो है हम कम कर रहे हैं क्या प्राइस को। या बहुत बार होता है कॉन्सिक्यूटिव परचेसेस पे आपको अलग प्राइस चार्ज करते हैं। बोलते हैं देखो देखो अगर तीन सौ रुपये का रिचार्ज करोगे तो डेली का वन जीबी इंटरनेट मिलेगा, मतलब कि एक दिन का इंटरनेट कितने का हो गया, दस रुपये का। अगर तीन सौ तीन सौ रुपये का अगर आपने क्या किया रिचार्ज किया तो थर्टी डेज तक वन जीबी इंटरनेट मिलेगा, मतलब एक दिन का कितने का हो गया इंटरनेट, वन जीबी, दस रुपये का। लेकिन अगर आपने किसी दिन आपका इंटरनेट खत्म हो गया, अब अगर आपको और इंटरनेट चाहिए उस दिन, तो फिर आपको थर्टी रुपीज का करना पड़ेगा रिचार्ज। कॉन्सिक्यूटिव परचेसेस में हम ज्यादा प्राइस चार्ज कर रहे हैं या अलग प्राइस चार्ज कर रहे हैं, second degree of price discrimination. समझ रहे बात, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट। फिर आता है third degree of price discrimination. बेटा थर्ड डिग्री क्या होता है बताओ, Third degree of price discrimination है ना, दनादन पेलो। <laughs> Third degree of price discrimination मतलब क्या है? नहीं, थर्ड डिग्री का मतलब होता है जब हम कस्टमर सेगमेंट वाइज या लोकेशन वाइज अलग अलग प्राइस चार्ज कर रहे हैं। एमसीक्यू आता है, अगर हम हमारे कस्टमर को अलग अलग सब मार्केट में डिवाइड करें और अलग अलग सब मार्केट में अलग अलग प्राइस चार्ज कर रहे हैं, इसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं थर्ड डिग्री। सर अब हम डिवाइड कैसे करेंगे कस्टमर्स को सब मार्केट में? बोलते हैं या तो एज वाइज कर दो, जेंडर वाइज कर दो। जैसे दिल्ली में आपके बस में, बस जो गवर्नमेंट की बस होती है उसमें अगर मेल व्यक्ति जा रहा है तो उसको उसको चार्जेस लिए जाते हैं, पर फीमेल जाती है तो उसको फ्री है। मतलब आपने आपके मार्केट को जेंडर वाइज डिवाइड किया और अलग अलग जेंडर से अलग अलग प्राइस चार्ज कर रहे हो। या तो फिर आप अपने मार्केट को एज वाइज डिवाइड कर सकते हो, लोकेशन वाइज डिवाइड कर सकते हो कि इंडिया में प्रोडक्ट बिकेगा तो अलग प्राइस, चाइना में प्रोडक्ट बिकेगा तो अलग प्राइस। अब चाइना वाले क्या करते हैं, चाइना के जो मोबाइल फ़ोन होते हैं ना, जैसे एम आई एम आई हो गया, देन अपना वो ओप्पो, वीवो, रियलमी, ये सारे चाइना के कंपनी है, वन प्लस सब चाइना है। ये लोग क्या करते हैं ना, उनका अगर कोई मोबाइल फ़ोन कोई मॉडल है वो चाइना में महंगा मिलता, पर इंडिया में वही वाला मॉडल इंडिया में सस्ता मिलता है। हैं? जानबूझ के करते हैं ऐसा, क्यों? ताकि इंडिया का मार्केट पूरा कैप्चर कर ले, और वो हो गया है। अब देखो आप, आज इस क्लास में नब्बे प्रतिशत से भी ज़्यादा, नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा बच्चों के हाथ में अभी चाइना के चाइना के कंपनी का मोबाइल फ़ोन होगा। ये क्या किया चाइना ने? चाइना ने किया बेटा डंपिंग। चाइना ने क्या किया? डंपिंग किया। डंपिंग, डंपिंग मतलब क्या है? जानबूझ के ऐस अपने अपने कंट्री में महंगा है प्रोडक्ट, पर दूसरे कंट्री में सस्ता प्रोडक्ट बेच रहे हो आप वही वाला, क्यों? ताकि दूसरे कंट्री का मार्केट पूरा कैप्चर हो जाए, ऐसा। ठीक है, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट। फिर बात तो ये क्या आएगा? थर्ड डिग्री, याद रखेंगे। नेक्स्ट फिर बात आता है बेटा मोनोपोलिस्टिक कॉम्पिटिशन, जल्दी देखेंगे। बोलते हैं मोनोपोलिस्टिक कॉम्पिटिशन में क्या होता है? लार्ज नंबर ऑफ सेलर्स, है ना, large number of sellers selling, selling क्या बताइए? डिफरेंशिएटेड, सेलिंग डिफरेंशिएटेड मतलब similar but not identical, similar but not identical products to attract customers on some basis other than price. बोलते हैं मोनोपोलिस्टिक में आता है आपका सोप, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन। मैंने एक त्वचा में नॉर्मल साबुन लगाया, दूसरी त्वचा में डव का साबुन लगाया, डव वाली त्वचा ज़्यादा मुलायम थी। क्या होता है ये? मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन। सारे साबुन जो है वो होते सेम ही है, सिमिलर होते हैं सारे साबुन, बट थोड़ा थोड़ा उसका डिज़ाइन अलग होता, किसी की सुगंध अलग होती है, है ना, तो ऐसा थोड़ा थोड़ा चेंजेस होते हैं। फिर डिटर्जेंट पाउडर क्या बताइए, तो सोप हो गया, डिटर्जेंट पाउडर हो गया, monopolistic competition. Toothpaste, toothpaste, toothpaste क्या होता है? Monopolistic competition.
है ना। बोलते हैं अगर आपको कीटाणु से ढिशुम ढिशुम करना है तो, तो क्या बताइए, कोलगेट लो। अगर आपको जो है क्या, नहीं सॉरी, अगर आपको मजबूत मसूड़े चाहिए, मजबूत मसूड़े तो कोलगेट, कीटाणु से ढिशुम ढिशुम करना है तो पेप्सोडेंट, है ना। हाँ, फिर क्या बताइए, अगर आपकी अलग ही इच्छाएं हैं जी, जीवन में, अगर आपकी इच्छा ही अलग है तो आप क्लोजअप भी यूज कर सकते हैं ना। हाँ, याद आ रहा है, पास आओ और पढ़ाई करो। चलो आगे देखो, अब देखेंगे features of monopolistic competition. Again feature क्या है, large number of buyers and sellers, sorry large number of buyers and seller, ठीक है। आगे नेक्स्ट प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन, बोलते हैं कि हम यहाँ पे प्रोडक्ट्स को डिफरेंशिएट करते हैं ब्रांड के बेसिस पे, ये एमसीक्यू आता है। बोलते हैं कौन से मार्केट में हम ब्रांड, आपको अलग अलग ब्रांड देखने को मिलते हैं चीज़ों का, पर मोनोपोलिस्टिक याद रखेंगे, ठीक है ना। आगे बोलते हैं यहाँ पे क्लोज सब, सारे प्रोडक्ट्स एक दूसरे के क्लोज सब्स्टिट्यूट, जैसे कोलगेट और पेप्सोडेंट ये एक दूसरे के क्या है, क्लोज सब्स्टिट्यूट है। इनका डिमांड कैसा होता है, इनका डिमांड कैसा होता है बताइए। यस, इनका डिमांड कैसा होता है, इनका डिमांड होता है बेटा रिलेटिवली इलास्टिक, मतलब greater than one. Elasticity of demand कैसा होगा, ग्रेटर देन वन, ठीक है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, बोलते हैं ये, ये लोग क्या करते हैं, ये size, design, colour, shape, performance, feature, packaging, इसके बेसिस पे क्या करते हैं ना, कंपटीशन करते हैं। ये प्राइस के बेसिस पे कंपटीशन नहीं करते हैं। बोलते हैं मे बी ट्रू और फैंसीड, मतलब, मतलब बहुत बार आपको बोलेगा कि क्लोजअप किया ना और बस ऐसा आपने किया तो क्या दनादन सब आपके अपोजिट जेंडर वाले आते हैं आपके पास। अब ये क्या है, ये एक फैंसीड फीचर है। क्या सच में ऐसा होता है क्या? नहीं, समझ रहे बात। तो बोलते हैं ये जो अलग अलग फीचर, अलग अलग हम जो चीज़ों के बारे में इसमें मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में जो अलग अलग फीचर्स के बारे में हम जो बताते हैं आपको, हमारे प्रोडक्ट के जो अलग अलग फीचर्स होते हैं, या तो सच में वो फीचर हो सकता है प्रोडक्ट में, या वो फैंसीड भी हो सकता है, ठीक है ना। हाँ, जैसे वो बोलते हो संतूर में कि संतूर से क्या बताइए एकदम यंग हो जाते बोले, है ना, तो क्या बताइए, हाँ संतूर से यंग हो जाते, तो क्या सच में आपकी एज कम हो जाती है क्या संतूर से? मतलब वो एक फैंसीड फीचर है, सच में नहीं होता वैसा ऐसा, ठीक है। आगे फिर आता है freedom of entry and exit. चलो बोलते हैं यहाँ पे भी फ्रीडम है, ऑर्गेनाइजेशन कभी भी छोड़ के जा सकता है मार्केट, नया ऑर्गेनाइजेशन कभी भी आ सकता है। बोलते हैं यहाँ पे नॉन प्राइस कंपटीशन होता है, ये एमसीक्यू आता है। कौन से मार्केट में बेटा नॉन प्राइस कंपटीशन होता है, मतलब, मतलब कि बेटा यहाँ पे कभी भी फर्म जो है ना प्राइस वॉर पे में नहीं पड़ते, मतलब, मतलब एक कंपनी ने अपने प्रोडक्ट का प्राइस कम किया तो दूसरे भी कम कर देंगे, अब दोनों को लॉसेस होंगे इससे। तो बोलते हैं ऐसे, ऐसे घटिया प्राइस वॉर नहीं करेंगे अपन, प्राइस के बेसिस पे कंपटीशन नहीं करेंगे अपन, एडवर्टीजमेंट ज़्यादा करते हैं, प्रोडक्ट का साइज बदलते हैं, डिज़ाइन बदलते हैं, फीचर बदलते हैं, परफॉर्मेंस के बेसिस पे, ऐसे अलग अलग चीज़ों के बेसिस पे करते हैं ना अपन कॉम्पिटिशन। ये प्राइस के बेसिस पे कंपटीशन मत करो ऐसा, तो ये avoid price competition, non price competition, ठीक है। नेक्स्ट आगे बोलते हैं एमसीक्यू आता है, याद करेंगे, चलो जल्दी देखेंगे। पहली बात बोलते हैं यहाँ पे जो है ना product is differentiated, each firm makes independent decision about price and output, है ना। हाँ, तो बोलते हैं यहाँ पे आपको एमसीक्यू आता है, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन वालों को दिक्कत क्या होती है, या तो प्राइस सेट करने की या तो आउटपुट सेट करने की, है ना, आइदर आइदर प्राइस और आउटपुट। तो एमसीक्यू आता है कि मोनोपोलिस्टिक वालों को प्राइस सेट करने में प्रॉब्लम है, ऑप्शन ए, आउटपुट सेट करने में प्रॉब्लम है, ऑप्शन बी, ऑप्शन सी होता है बेटा both A and B, and option D होता है आइदर ए एंड बी। तो क्या बोलेंगे अपन, बोलेंगे आइदर ए और बी, या तो प्राइस सेट कर लो तो आउटपुट अपने आप मिल जाएगा, या तो आउटपुट सेट कर लो तो प्राइस अपने आप मिल जाएगा। तो ये आइदर वाला आंसर होता है, मैंने इंपॉर्टेंट एमसीक्यू में करवाया था, ठीक है, जो मैंने बोला इतना वापस पीछे से देख लेना, ठीक है, मैं रिपीट नहीं कर रहा अभी। आगे अब <laughs> हाँ आगे देखेंगे नेक्स्ट। अब एमसीक्यू आता है कि अगर मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में जितना कम डिफरेंशिएशन, मतलब कि मेरे प्रोडक्ट में और बाकी सेलर के प्रोडक्ट में डिफरेंसेस कम है, अगर डिफरेंसेस कम है मतलब सिमिलैरिटी ज़्यादा है मेरे प्रोडक्ट में और मेरे मेरे कॉम्पिटिटर के प्रोडक्ट में डिफरेंशिएशन कम है, मतलब सिमिलैरिटी ज़्यादा है दोनों में, और दोनों में सिमिलैरिटी ज़्यादा है मतलब दोनों में सब्सटीट्यूटेबिलिटी ज़्यादा है, मतलब दोनों एक दूसरे के क्लोज सब्सटीट्यूट हो जाएंगे। अब अगर मैंने प्राइस बढ़ाया तो तुरंत मेरे कस्टमर दूसरे कॉम्पिटिटर के पास चले जाएंगे ना। तो बोलते हैं जब लेस डिफरेंशिएशन होता है तो आपका मोर इलास्टिक डिमांड होगा एंड फ्लैटर डिमांड कर्व होगा। ये एमसीक्यू आया हुआ है, आपको एमसीक्यू पूछता है कि अगर लेस डिफरेंशिएशन है तो डिमांड कैसा होता है, मोर इलास्टिक डिमांड होता है, याद रखेंगे। नेक्स्ट इसमें भी देखेंगे condition for equilibrium in short run, है ना, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन फर्म की बात कर रहे हैं, क्या है, सेम है, M R equal to M C and M C should cut M R from नीचू, तो लिख दो वहां पे। आगे नेक्स्ट फिर बोलते हैं कि equilibrium of monopolistic competition in the long run, again याद रखना बेटा हमारे परफेक्ट कंपटीशन, ये एमसीक्यू आता है, ठीक है ना, याद रखेंगे। परफेक्ट कंपटीशन एंड मोनोपोलिस्टिक, ये दोनों में क्या होता है, ये दोनों में बेटा होता है फ्री एंट्री एंड एग्जिट, मतलब कि कोई भी बैरियर टू एंट्री नहीं होता। और यही रीजन के वजह से दोनों में लॉन्ग रन में individual perfect competition firm, individual monopolistic firm long run में सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट ही कमा पाते हैं। क्या बात झेप रही है क्या तुम लोगों को, जल्दी बताइए फास्ट, हमारे पास पंद्रह मिनट बस बचे हैं, जल्दी करो फास्ट, जल्दी। चलिए ध्यान देंगे। बोलते हैं लॉन्ग रन में मोनोपोलिस्टिक फर्म जो क्या करेंगे, सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट ही कमा पाते हैं, ठीक है ना। आगे नेक्स्ट अगली बात देखेंगे। नेक्स्ट आता है बात एट इक्विलिब्रियम, है ना, क्या बताइए? नेवर लिख देंगे। बोलते हैं मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन वाले कभी भी अपने long run average cost curve के मिनिमम पॉइंट पे प्रोडक्शन नहीं करते। They never produce at the minimum point of long run average cost curve. याद रखेंगे, ये कभी भी फुल इकोनॉमीज ऑफ स्केल को रियलाइज नहीं करते, ये ऑप्टिमम कैपेसिटी पे प्रोडक्शन नहीं करते। क्यों? क्योंकि देखो जैसे यहाँ पे आप देखो M R equal to M C का हो रहा है, इधर हो रहा है, ठीक है, तो हम इतना आउटपुट बनाएंगे। अब अगर हम अगर हम हमारे एवरेज कॉस्ट को कम करने की कोशिश करते और अगर हम ज़्यादा आउटपुट बनाने की कोशिश करते तो होता क्या, ज़्यादा आउटपुट बनाने के चक्कर में आपका एवरेज कॉस्ट कम तो होता, पर आपका जो एवरेज रेवेन्यू है, आपका जो प्राइस है, प्राइस जो प्राइस है ना, वो ज़्यादा कम हो जाता। बोलते हैं कि अगर हम एवरेज कॉस्ट को कम करने के चक्कर में जाते हैं ना, any attempt to produce more it will be irrational. क्यों? Because the fall in average revenue will be more than fall in average cost. इसलिए ये पुराता नहीं है फिर करना, इसलिए एवरेज कॉस्ट को मिनिमम करना पुराता नहीं है यहाँ पे। आगे फिर बात आती है कि लॉन्ग रन इक्विलिब्रियम में एमसीक्यू आता है बेटा, प्लीज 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 याद रखेंगे कि मोनोपोलिस्टिक वाला हमेशा falling portion of falling portion of LAC पे प्रोडक्शन करता है। याद रखेंगे लॉन्ग रन में मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन वाला long run average cost curve के फॉलिंग पोर्शन पे प्रोडक्शन करता है, ठीक है। हाँ, तो इसकी वजह से क्या होता है, जब हम फॉलिंग पोर्शन पे करेंगे तो हम यहाँ पे हमारे फैक्ट्री को पूरी तरीके से यूटिलाइज नहीं करते, कुछ ना कुछ एक्सेस कैपेसिटी बच जाती है। तो एमसीक्यू आता है, बोलते हैं हम यहाँ पे लोअर क्वांटिटी बना रहे हैं देन फुल कैपेसिटी, जिसके वजह से एक्सेस कैपेसिटी आती है। तो ये एमसीक्यू आता है कि एक्सेस कैपेसिटी कहाँ होती है, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में, और एक्सेस कैपेसिटी कहाँ नहीं होती, परफेक्ट कंपटीशन में। ऐसा सोचना है, ठीक है। परफेक्ट कंपटीशन में क्या होता है, हम minimum point of average cost पे प्रोडक्शन कर रहे हैं। परफेक्ट कंपटीशन में हम minimum point of average cost पे कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे हम फुल कैपेसिटी पे प्रोडक्शन करते हैं। ये एमसीक्यू आता है, ठीक है ना, लिख लो तो इसको जल, जल्दी से। आपको एमसीक्यू आएगा कि फुल कैपेसिटी पे प्रोडक्शन कहाँ करते हैं हम, ये इधर लिख दो, इधर ये जो पेज था ना, page number eight, page number eight में ये ये इधर लिखिए, ये पहले पॉइंट के सामने लिखो, यहाँ पे लिखो, यहाँ पे लिख दो कि हम यहाँ पे फुल कैपेसिटी पे प्रोडक्शन करते हैं। आपको एमसीक्यू आएगा कि फुल कैपेसिटी में प्रोडक्शन कहाँ करते हैं, सिर्फ और सिर्फ परफेक्ट कॉम्पिटिशन। और एक्सेस कैपेसिटी कहाँ होती है इक्विलिब्रियम में, मोनोपोलिस्टिक। आगे बढ़े, नेक्स्ट नेक्स्ट अगली बात। फिर सर तो मोनोपोली और ओलिगोपोली में, मोनोपोली और ओलिगोपोली में भी कभी कभी एक्सेस कैपेसिटी हो सकती है, पर अगर इंस्टीट्यूट पूछे कि एक्सेस कैपेसिटी कहाँ है तो बोलेंगे मोनोपोलिस्टिक, कहाँ नहीं है परफेक्ट कॉम्पिटिशन में नहीं है, बस आगे। अब बात आती है आपकी ओलिगोपोली। बोलते हैं ओलिगोपोली का मतलब होता है competition among few few seller, मतलब अगर कोई प्रोडक्ट को बेचने के अराउंड दो से दस सेलर्स के आसपास है मार्केट में, मतलब कि ओलिगोपोली है। इसका डेफिनेशन किसने दिया था, एमसीक्यू आता है, प्रोफेसर स्टिगलर, याद रखेंगे प्रोफेसर स्टिगलर ने बेटा डेफिनेशन दिया था ओलिगोपोली का। इन्होंने बोला बोला था ओलिगोपोली एक ऐसा मार्केट होता है जहां पे एक ऑर्गेनाइजेशन का बिहेवियर उसके राइवल, उसके राइवल मतलब बाकी कॉम्पिटिटर फर्म पे डिपेंड करता है। जैसे कि इसमें एग्जाम्पल दिया आपको कोल्ड ड्रिंक है ना, तो जैसे पेप्सी कोका कोला, ये किस में आएंगे, ओलिगोपोली में आते हैं। जैसे ही पेप्सी वाला नया ऐड लेके आता है, कोका कोला वाला भी नया ऐड लेके आना ही पड़ता है उसको। इसको बोलते हैं बेटा, इसको बोलते हैं स्ट्रेटेजिक इंटरडिपेंडेंस। क्या बोलते हैं इसे? इसे बोलते हैं स्ट्रेटेजिक इंटरडिपेंडेंस। झिपिस क्या मतलब क्या है? मतलब कि सारे जो हमारे सेलर्स है वो एक दूसरे के हरकतों पे हमेशा निगरानी रखते हैं। तो ये एमसीक्यू आता है, ऐसा कौन सा फीचर है ओलिगोपोली का जो उसको अलग ठहराता है बाकी फॉर्म ऑफ मार्केट से? स्ट्रेटेजिक इंटरडिपेंडेंस। झेपिस। फिर आता है आपका ऑटोमोबाइल, मतलब कार, टू व्हीलर वगैरह, किस में आएगा आपके ओलिगोपोली में। Then airline, petroleum, power generation, ये आया था एग्जाम में। मोबाइल टेलीफोनी, मोबाइल फोन की कंपनी, क्या गिन सकते हैं क्या आप उंगलियों में गिन सकते हैं number of companies mobile phone की? Oppo, Vivo, Xiaomi, Samsung, Apple, ऐसा गिन सकते हैं क्या? हाँ, मतलब कि लार्ज नंबर नहीं है, मतलब जिसको गिन पा रहे हैं आप, मतलब लार्ज नंबर मतलब इतने हैं कि गिन ही नहीं पा रहे, गिन पा रहे क्या? अच्छा, ओलिगोपोली, समझा ऐसा। तो मोबाइल टेलीफोनी या इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर किसमें आएगा? ओलिगोपोली, याद रहेगा। नेक्स्ट, इसके फीचर देखो, पहला मैंने बता दिया आपको कि एक ऑर्गेनाइजेशन क्या कहते हैं बाकी फर्म्स पे डिपेंड करेंगे। दूसरा, यहाँ पे एडवर्टीजमेंट एंड सेलिंग कॉस्ट पे बहुत खर्चा होता है, एमसीक्यू आएगा कि कहाँ पे होता है अग्रेसिव एंड डिफेंसिव मार्केटिंग, बहुत ज़्यादा मार्केटिंग करते रहते हैं लोग, कहाँ पे? ओलिगोपोली। नेक्स्ट बोलते हैं ग्रुप बिहेवियर, ऐसा हो सकता है कि जैसे दस सेलर है मार्केट में तो दो तीन सेलर मिलके अपना ग्रुप बना के कुछ क्या बताइए प्राइस आउटपुट डिसाइड करें। ऐसा हो सकता है कि कोई ग्रुप बनाए ही नहीं, दस सेलर में से कोई अपना अलग से ग्रुप बना ही नहीं रहा है, ऐसा भी हो सकता है। बोलते हैं इसलिए there is no generally accepted group behaviour. यहाँ पे अलग अलग मार्केट में कुछ भी हो सकता है, या तो कुछ लोग ग्रुप बना के काम कर सकते हैं या तो नहीं बना सकते हैं। नेक्स्ट बात आती है बेटा टाइप्स ऑफ ओलिगोपोली। अगर आप ये टॉपिक नहीं करते हैं अगर आप ये टॉपिक नहीं करते तो एग्जाम देने मत जाना, ठीक है ना। मेरे टॉन्सिल दुखने चालू हो गए अभी, बस दस मिनट रुक जाओ, दस मिनट का ही क्लास है।
बोलते हैं सर टू मोन आ, अपना टूथपेस्ट मोनोपोलिस्टिक में क्यों आया? बेटा टूथपेस्ट में भी बहुत सारे ब्रांड्स हैं, वो तो मैंने अभी गिना, आपको पता नहीं होगा, पर उसमें भी बहुत सारे ब्रांड्स हैं टूथपेस्ट में, ठीक है, ओके। अब आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट। अब ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, सबसे पहले बोलते हैं, यहाँ पे ध्यान दो, <clears throat> बोलते हैं प्योर या परफेक्ट ओलिगोपोली। ये कब होता है? जब प्रोडक्ट हमारा होमोजीनस नेचर का होता है। लिख दो जल्दी, जब होमोजीनस नेचर का प्रोडक्ट होता है तो प्योर ओलिगोपोली या परफेक्ट ओलिगोपोली बोलते हैं। इसमें एमसीक्यू आया था दिसंबर ट्वेंटी वन एग्जाम में कि ऐसा कौन सा ओलिगोपोली होता है जहां पे रॉ मटेरियल बनाए जाते हैं, दूसरे इंडस्ट्री के लिए रॉ मटेरियल बनाए जाते हैं। याद रखेंगे कौन सा होता है वो बेटा, प्योर या परफेक्ट ओलिगोपोली। नेक्स्ट आता है डिफरेंशिएटेड या इम्परफेक्ट ओलिगोपोली। ये ऐसा ओलिगोपोली होता है बेटा जहां पे क्या होता है, जहां पे आपका, जहां पे आपके डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट्स है ना, या जहां पे प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होता है। इसलिए बेटा एक बार ऊपर आएंगे, यहाँ पे चेक करो, बच्चों को ना यहाँ पे डाउट आता है, सर यहाँ पे ये क्यों लिखा है none to substantial, product differentiation oligopoly में लिखा है नन टू सब्सटैंशियल। इसका मतलब क्या है बेटा, या तो प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन हो सकता है इम्परफेक्ट ओलिगोपोली में, या तो नहीं हो सकता परफेक्ट ओलिगोपोली में। इसलिए हो भी सकता नहीं भी हो सकता, इसलिए प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन में ऐसा लिखा होता है ओलिगोपोली में। समझे बात, मैंने बोला था बाद में बताऊंगा आगे। नेक्स्ट चलो आइए वापस, हम्म अगला पॉइंट देखेंगे। नेक्स्ट बोलते हैं ऐसा ऐसा ओलिगोपोली जहां पे न्यू फर्म्स कैन एंटर आसानी से। बताओ कौन सा होता है? वो होता है ओपन ओलिगोपोली। लेकिन जहां पे न्यू फर्म्स की एंट्री रिस्ट्रिक्टेड है, क्लोज्ड ओलिगोपोली। नेक्स्ट आगे देखेंगे, बोलते हैं ऐसा बेटा ओलिगोपोली जहां पे क्या बताइए, जहां पे कुछ लोग अपनी कॉमन अंडरस्टैंडिंग ऐसे ग्रुपिंग बना लेंगे और कल्यूजन में काम करेंगे, मिली भगत को दो तीन सेलर्स मार्केट में मिल के प्राइस आउटपुट डिसाइड करेंगे, ये कंपटीशन के खिलाफ होता है, इसे बोलते हैं कल्यूजिव ओलिगोपोली। क्या बोलते हैं इसे? कल्यूजिव ओलिगोपोली। पर जहां पे आपका ऐसा कोई अंडरस्टैंडिंग, जहां पे ऐसा कोई कल्यूजन नहीं करते कोई कुछ फर्म्स, इसे बोलते हैं कॉम्पिटिटिव ओलिगोपोली। ठीक है, नेक्स्ट बोलते हैं oligopoly is dash when industry is dominated by one large firm. तो आपके पूरे दस सेलर में से या समझो बारह सेलर्स में से कोई एक सेलर है जो बहुत बड़ा सेलर है, ठीक है, वो लार्ज फर्म है, वही सारा प्राइस वगैरह सबसे पहले डिसाइड करता है, इसे बोलते हैं पार्शियल ओलिगोपोली। लेकिन अगर कोई ऐसा ओलिगोपोली जिसमें ऐसा कोई प्राइस लीडरशिप किसी का है नहीं, तो उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं फुल ओलिगोपोली। क्या बोलते हैं उसे? Full oligopoly. नेक्स्ट फिर बात आती है ऐसा ओलिगोपोली जो सेल करता है products through a centralised syndicate, एक सेंट्रलाइज अलग से ग्रुप बना दिया है क्या सेल करने के लिए प्रोडक्ट्स, इसे बोलते हैं सिंडिकेटेड ओलिगोपोली। क्या बोलते हैं इसे?
एंड क्या बताइए, कुछ ऐसे ओलिगोपोली होते हैं जो साथ में मिलके बेचते नहीं है प्रोडक्ट्स, जो साथ में मिलके बेचते नहीं पर साथ में मिलके क्या करते हैं, मतलब कि ओली टोटल ओलिगोपोली जैसे आठ सेलर्स है समझो मार्केट में, उसमें से तीन सेलर ने अपना ग्रुप बना लिया, क्या करने के लिए, प्राइस आउटपुट कोटा मतलब लिमिट सेट करना कि, कि तू कितना प्रोडक्शन करेगा मैं कितना प्रोडक्शन करूंगा, ऐसा कोटा सेट करना, लिमिट सेट करना, ये होता है ऑर्गेनाइज्ड ओलिगोपोली, ठीक है ना। हाँ, अब एक एमसीक्यू लिख लेंगे बेटा, एक एमसीक्यू आता है आपको कि ओलिगोपोली का एग्जाम्पल बताओ, उसमें आता है OPEC, organisations of petroleum exporting countries. तो OPEC is an example of cartel in oligopoly. ये आगे आने वाला है वैसे ये चीज़, ये इधर आने वाला है। देखो कार्टेल, कार्टेल क्या होता है, जब ओलिगोपोली में हम एक ग्रुप ऑफ फर्म्स बना लेते हैं that agree to collude to coordinate their activities leading to high market power and earn monopoly profits. बोलते हैं मतलब क्या है कि हमारे मार्केट में क्या बताओ, दस सेलर थे, उसमें से तीन सेलर ने अपना ग्रुप बना लिया और अब वो तीन सेलर क्या कर रहे हैं, अब अपने बीच में एक अग्रीमेंट बना लिया कि देख मैं ये ये मार्केट में बेचूंगा, मैं इतना प्राइस रखूंगा, इतना आउटपुट बनाऊंगा। ये क्या हो जाता है, कार्टेल। अब ये कार्टेल जो है ना, इस, इस ये कार्टेल का मोनोपोली बनने का संभावना होती है, पॉसिबिलिटी होती है। सुनना ध्यान से मैं क्या बोल रहा हूँ, ओलिगोपोली में जब कार्टेल बनता है तो कार्टेल की मोनोपोली बनने की संभावना होती है। कब? समटाइम्स, ये एमसीक्यू आता है तो याद रखेंगे कि ये कभी कभार मोनोपोली के तरह काम कर सकता है, समटाइम्स, समझा। मतलब कि अगर बेटा हमने हमारे कार्टेल में हमारे अग्रीमेंट के हिसाब से सबने काम किया तो उनका क्या बताइए, उनका जो मोनोपोली भी बन सकता है। ऐसा धीरे धीरे बाकी सारे फर्म्स बाहर हो जाएंगे, फिर यही यही कार्टेल ही बचेगा फिर मार्केट में, ऐसा, ठीक है। नेक्स्ट, अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, अब यहाँ पे आप जल्दी देखेंगे, बोलते हैं कि ओलिगोपोली में क्या होता है ना, oligopoly firm does not have या do not have a sure determinant demand curve. बोलते हैं डिमांड कर्व यहाँ पे बना ही नहीं सकते ढंग से, क्योंकि जैसे ही हम प्राइस चेंज करते ना तो बाकी लोग प्राइस चेंज कर देते हैं, जैसे ही मैं प्राइस को कम करूंगा बाकी सब भी प्राइस को कम कर देंगे, तो मेरा डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ ही नहीं पाएगा। मैं जैसे ही प्राइस को बढ़ा रहा हूँ बाकी सब किसी ने प्राइस बढ़ाया ही नहीं, तो मेरा तो डिमांड कर्व अब फिर से चेंज हो जाएगा। यहाँ पे डिमांड यहाँ पे डिमांड कर्व बार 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 शिफ्ट होते रहता है, मतलब एक डेफिनेट डिमांड कर्व हम ओलिगोपोली में नहीं बना सकते हैं। इसके लिए मैंने आपको एक चीज़ लिखाया था, याद रखेंगे कि मोनोपोली में हम हम मोनोपोली में डेफिनेट सप्लाई कर्व नहीं बना सकते एंड ओलिगोपोली में हम डेफिनेट डिमांड कर्व नहीं बना सकते, ठीक है। मैंने इसका भी लॉजिक बताया था वैसे मेरे क्लासेस में, ये अभी नहीं बता सकता, याद रखेंगे। यहाँ पे इसका एक रीज़न तो वही होता है क्योंकि ये लोग ज़्यादा प्राइस चार्ज करते हैं मार्जिनल कॉस्ट से और प्राइस डिस्क्रिमिनेशन करते हैं, इसलिए ऐसा होता है। तो ये चीज़ याद रखेंगे। मोनोपोली में हम सप्लाई कर्व नहीं बना सकते, ओलिगोपोली में डेफिनेट डिमांड कर्व नहीं बना सकते, बट हमें काम तो करना है, हमें काम तो करना है। तो इसके लिए इकोनॉमिस्ट ने ऐसे बहुत सारे अजम्पशंस को लेके प्राइस आउटपुट मॉडल बनाए, क्योंकि मार्केट में जब कस्टमर प्रोडक्ट लेने आएंगे तो ऐसा बोलेंगे क्या, अरे वो हमारा प्राइस बनने का है, क्या ना डिमांड कर बना नहीं पा रहे थे इसलिए प्राइस नहीं बने, ऐसा होता क्या? बोलते इसलिए अजम्पशंस के बेसिस पे हमें क्या करना पड़ेगा, हमें जो है प्राइस आउटपुट डिसाइड करना पड़ेगा। पहला अजम्पशन लेते हैं, एक काम करो ना, आप जब प्राइस बदल रहे थे तो आपके राइवल्स ने क्या किया उस पर क्यों फोकस करते, इग्नोर करो इंटरडिपेंडेंस। तो पहला बोलते इग्नोर करो, आप अपने हिसाब से प्राइस रखो, अपने हिसाब से प्रोडक्ट बनाओ। अब बात आती है बेटा, अब तीन मॉडल आते हैं, याद रखेंगे। पहला होता है कोर्नॉट मॉडल, है ना, कोर्नॉट मॉडल, कोर्नॉट <laughs> स्पेलिंग लिख रहा हूं मैं यहाँ पे, कोर्नॉट, ठीक है। कोर्नॉट मॉडल क्या होता है बताओ? कोर्नॉट मॉडल बोलता है कि फर्म का कंट्रोल वेरिएबल होता है आउटपुट। मतलब क्या है, बोलते हैं कि हम हमारा आउटपुट डिसाइड कर सकते हैं, आउटपुट जितना बनाना है उससे फिर प्राइस डिसाइड कर लेना। नेक्स्ट आता है बेटा आपका स्टैकलबर्ग। तो स्टैकलबर्ग भाई साहब ने बोला, बोले नहीं देखो जनरली बोलते हैं हर एक ओलिगोपोली ना पार्शियल ओलिगोपोली होती है, जहाँ पे लीडर सबसे पहले प्राइस डिसाइड करेगा, उसके हिसाब से फिर बाकी सब लोग प्राइस डिसाइड कर लेना। एंड तीसरा आता है बेटा बर्ट्रैंड मॉडल। क्या होता है बर्ट्रैंड मॉडल? इसने बोला कि नहीं, आउटपुट नहीं, प्राइस होता है कंट्रोल वेरिएबल एक फर्म का। मतलब कि एक इंडिविजुअल फर्म अपना प्राइस डिसाइड कर सकता है, देन जितना प्राइस रखना है उसके हिसाब से फिर आउटपुट बना लेना। या तो आखिरी तरीका है, अगर आप डिमांड कर नहीं बना पा रहे ना, आखिरी तरीका एक काम करो ना, सब लोग एक अग्रीमेंट बना लो सारे सेलर्स मिलके और कॉमन इंटरेस्ट के लिए काम करते रहो, जिसमें एग्जाम्पल आता है ओपेक का, ठीक है। लास्ट पॉइंट देखेंगे जल्दी, अब आ जाओ एक बार यहाँ पे ये देख लो, other market form, a subset of oligopoly where there are only two sellers, two firms. क्या होता है ये? ये होता है डिओपोली, ठीक है। बोलता है ऐसा मार्केट जहां पे सिंगल बायर है, सिर्फ सिंगल सेलर मतलब मोनोपोली, सिंगल बायर मतलब, सिंगल बायर मतलब बेटा मोनोप्सनी लिख दीजिए, मोनोप्सनी है ना। फ्यू फ्यू सेलर्स मतलब oligopoly, few buyers, small number of large buyers, इसे बोलते हैं ओलिगोप्सोनी। क्या बोलते हैं इसे? इसे बोलते हैं ओलिगोप्सोनी। नेक्स्ट बोलते हैं ऐसा मार्केट जहां पे सिंगल बायर सिंगल सेलर, मतलब कि बेटा मोनोपोली और मोनोप्सनी का कॉम्बिनेशन क्या होता है, क्या होता है बताओ? ये होता है बायलैटरल मोनोपोली।
बायलैटरल मोनोपोली, ठीक है। लास्ट कॉन्सेप्ट, अब बात आती है सर किंग डिमांड कर्व। बोलते देखो हमारे वैसे तो हम हम ओलिगोपोली में डिमांड कर्व बना नहीं सकते, लेकिन काम तो करना पड़ेगा ना, तो इसलिए हमारे Paul A Sweezy Paul A Sweezy भाई साहब ने क्या किया, इन्होंने बताया था कि ओलिगोपोली में जो प्राइसेस होती है ना वो स्टिकी रहती है। क्या होती है? स्टिकी। क्या होती है? स्टिकी या इनफ्लेक्सिबल, मतलब एक जगह पे अटकी होती है, बढ़ती भी नहीं कम भी नहीं होती। बोलते हैं price rigidity, price rigidity and याद रखेंगे क्वांटिटी रिजिडिटी। बेटा अगर प्राइस रिजिड रहेगा तो क्वांटिटी भी रिजिड रहती है। देखो बोलते हैं ओलिगोपोली में जो प्राइस है ना वो वही के वही अटकी रहती है, कम ज़्यादा नहीं होती। बोलते हैं प्राइस अगर रिजिड रहेंगी ना तो क्वांटिटी रिजिडिटी अपने आप हो जाती है, याद रखेंगे। बोलते हैं प्राइस रिजिडिटी कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं ओलिगोपोली में, किंग डिमांड कर हाइपोथेसिस से। इसका दूसरा नाम है बेटा स्वीजीज मॉडल। क्या है? स्वीजीज मॉडल। बोलते देखो इसमें एमसीक्यू आता है, स्वीजी ने बोला कि ओलिगोपोली के डिमांड कर्व में किंक होता है, किंक। ओलिगोपोली के डिमांड कर्व में क्या होता है? किंक होता है। कहाँ पे होता है ये किंक? बोलते हैं किंक होता है एट द प्रीवेलिंग प्राइस। लिख दो, किंक होता है at the at the prevailing price. ये एमसीक्यू आता है। बोलते हैं देखो अगर हम प्राइस को बढ़ाएंगे ना, अगर हम प्राइस को बढ़ाएंगे तो हमारे कॉम्पिटिटर हमको फॉलो नहीं करते और हमारा डिमांड बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। बोलते हैं जब हम बोलते हैं segment above the demand curve is क्या highly elastic, is highly elastic. बोलते हैं हम जब प्राइस बढ़ाते हैं ना तो कॉम्पिटिटर हमको फॉलो नहीं करेंगे, इसलिए हमारा डिमांड दन्ना से कम हो जाता। तो किंक के ऊपर वाला जो पार्ट होता है डिमांड कर्व का, किंक के ऊपर वाला जो पार्ट होता है डिमांड कर्व का वो इलास्टिक होता है, लेकिन किंक के नीचे वाला जो पार्ट होता है ना ये होता है इनइलास्टिक। क्यों? क्योंकि बोलते हैं जब हम प्राइस को कम करते हैं ना तो बाकी सब लोग भी कम कर देते हैं, जिसकी वजह से हमारा डिमांड बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ पाता। बोलते हैं the segment below the prevailing price is क्या, is is inelastic, is क्या बताइए, इनइलास्टिक। मतलब कि हम जब प्राइस कम करेंगे तो बाकी सब भी कर दे, कम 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 कर देंगे। When firm decreases the price competitors will follow, जिसकी वजह से हमारा डिमांड बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ पाता। यहाँ पे हमारे सारे के सारे Economics Chapter 4 के जितने इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स थे, इससे ज़्यादा डिटेल मैराथन मुझे तो नहीं लगता, मतलब मैंने तो पूरी जी जान लगा दी इसके लिए आपके लिए। I hope कि आपको अच्छा लगा होगा। सारी चीज़ें पूरा Economics Chapter 4 आपको ज़बरदस्त तरीके से कवर करवाए हैं। अपने सारे दोस्तों को बता देना, अभी जस्ट पाँच मिनट में हमारे आदर्श सर का क्लास है लॉ का, ज़रूर देखें, बहुत ज़बरदस्त लॉ पढ़ाते हैं वो, तो उनका क्लास है भी नेक्स्ट, राइट। एंड ये हमारा शेड्यूल है। कल बीसी के चैप्टर वन का आपका टेस्ट होने वाला है, टेस्ट बोल रहा हूँ, रिविजन मैराथन करेंगे।
इसके नोट्स, बीसी के चैप्टर के नोट्स मैंने कहाँ डलवा दिए हैं, हमारे इस वर्चुअल लाइब्रेरी में डलवा दिया है। लिंक आपके लाइव चैट बॉक्स में पिन कर दिया है, ठीक है ना। ज़रूर बेटा कमेंट करके बताना कि आपको मुझसे पढ़ के कैसा लगता है, एंड अपने जूनियर्स को बता देना कि मंजिल बैच को ज्वाइन करें। एम वी सर कोड यूज़ करेंगे तो 25% डिस्काउंट मिल रहा है, लिमिटेड पीरियड के लिए ये ऑफर अभी वैलिड है, ठीक है। So thank you so much and अपना ख्याल रखें, अपने पेरेंट्स का ख्याल रखें, क्योंकि हम हमारे पेरेंट्स के बिना कुछ भी नहीं है। ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, कमेंट करके बताना कि आपको मुझसे पढ़ के कैसा लगता है। Thank you so much guys, bye bye. And like ठोक देंगे यार, बहुत ही कंजूस लोग हैं यार, लाइक ठोक के जाएंगे, इतने सारे बच्चे देखते हैं लाइक नहीं ठोकते। चलो thank you so much, bye bye.